हेलो स्टूडेंट्स, तो बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए आपकी तैयारी काफ़ी अच्छे से चल रही होगी, तो उसी तैयारी को और अच्छा बनाने के लिए हम लाए हैं आपके लिए metal and non metal chapter का one shot video, यानी कि एक सिंगल video में कंप्लीट चैप्टर। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम चैप्टर को शुरू करते हैं। और देखिए मेन मेन जो टॉपिक मैंने सामने लिखे हैं आपके कि हमें इनको कवर करना है, हालांकि इनके सब टॉपिक्स भी आएंगे। तो देखते हैं, पहले हम करेंगे what are metal and non metals, normally जानेंगे कि क्या होता है। उसके बाद में देखेंगे कि भाई प्रॉपर्टीज़ क्या है मेटल और नॉन मेटल की, इसमें सेपरेट करके हम इसको करने की कोशिश करेंगे जिससे कि आपको आसानी समझ में आए। तो physical प्रॉपर्टीज़ करेंगे सबसे पहले मेटल की, साथ में कंपेयर करते हुए चलेंगे नॉन मेटल की। ऐसे ही हम केमिकल प्रॉपर्टीज़ करेंगे पहले मेटल की, क्योंकि काफ़ी लंबा टॉपिक जाएगा, बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस आएंगी उनको करेंगे, और उसके बाद में केमिकल प्रॉपर्टीज़ जो नॉन मेटल की हैं वो। उसके बाद में हम पढ़ेंगे कि, अ, मेटल और नॉन मेटल कैसे react करते हैं। तो मैं आपको एक, अ, राय दूंगा कि आप कॉपी पेन साथ में लेके बैठें और टॉपिक वाइज जो है अपने क्लास नोट्स बनाते चले, तो आपके एग्ज़ाम में काफ़ी अच्छे फ़ायदा आपको मिलेगा। तो जब मेटल और नॉन मेटल, अ, react करते हैं आपस में तो आयनिक कंपाउंड बनते हैं, तो उनकी, अ, प्रॉपर्टीज़ देखी जाएगी। उसके बाद में अलग से सेपरेट टॉपिक दिए हैं कि occurrence of metal, अर्थ में मेटल किस टाइप से मिलते हैं, उसको एक्सट्रैक्ट करना, वहाँ से निकालना, निकालने की प्रोसेस को एक्सट्रैक्शन बोलेंगे। और जब निकालते हैं हम मेटल को अपने अर्थ से, ग्राउंड से, जहाँ से भी निकाल लें, तो वह प्योर नहीं होते, उनको प्योर करना पड़ता है फिर। और लास्ट में आएगा हमारा Corrosion, यानी कि जो मेटल ख़राब हो जाते हैं वो, और उनकी, अ, प्रिवेंट, अ, जो है उनको ख़राब होने को हम कैसे रोक सकते हैं, ये सब चीज़ें आएंगी। तो ये जो, अ, टॉपिक्स हैं आपके, तो आप अपने पसंद के टॉपिक को video के डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं टाइम के अकॉर्डिंग। जो आपको टॉपिक देखना है आप सीधा डिस्क्रिप्शन में जाएं और टाइम लिखा हुआ है वहाँ पर, तो आप टाइम के अकॉर्डिंग सीधा भी स्किप करके मेन टॉपिक पे जो भी आपको देखना है वहाँ पे जा सकते हो। तो शुरुआत करते हैं पहले हम, अ, फर्स्ट टॉपिक से कि what are metal and non metals. देखिए पीरियोडिक टेबल के अंदर 118 एलिमेंट्स हैं। ये 118 एलिमेंट्स आपस में कुछ सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी शो करते हैं। इन्हीं सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी के बेसिस पर इन 118 एलिमेंट्स को टोटल दो ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। ये दो ग्रुप्स ही कौन से हैं? मेटल और नॉन मेटल। तो Metals क्या होते हैं? Metals को हम डिफाइन करें तो कह सकते हैं कि ऐसे elements, the elements that conduct heat and electricity. आपको कहूँगा, रिकमेंड करूँगा कि कॉपी पेन लेके बैठें तो आपके क्लास नोट्स पे एक तरह से रेडी हो जाएंगे और आपके एग्जाम के लिए बहुत अच्छा मतलब रहेगा, ये बहुत फ़ायदा देगा आपको। तो elements that conduct heat and electricity and are Malleable and ductile are called as metals. यानी ऐसे एलिमेंट्स जो हीट कंडक्ट करते हो, जैसे आपने देखा मेटल का कोई बर्तन है, जैसे एल्यूमिनियम का या आयरन की कढ़ाई है, आप गर्म करते हो जब, ठीक है, खाना वगैरह बनता है जब, तो नीचे से गर्म होता है तो साइड से किनारे भी गर्म हो जाते हैं। क्या होता है, हीट उसके एटम टू एटम पास हो रही है, ठीक है ना, तो ऊपर से भी गर्म लगती है, जबकि ऊपर हमने गर्म नहीं किया था फिर भी ऊपर से गर्म लग गई। तो क्या होता है, हीट को क्या करती है, कंडक्ट करती है। और साथ में क्या करते हैं ये एलिमेंट इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि जो वायरिंग जो होती है, इलेक्ट्रिक वायर्स किसके, कॉपर के बने हुए होते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। इसके अलावा अगर आपने कोई लोहे की रोड पकड़ी हुई है और उसको आप इलेक्ट्रिक स्विच के पास लेके जाओ तो क्या होगा, झटका लगेगा। क्यों लगा झटका? क्योंकि metals are conductor of electricity, electricity pass होती है इसके अंदर से, तो झटका इसलिए लगेगा। तो इलेक्ट्रिसिटी पास हुई तो इसलिए क्या बोला कि कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, और साथ में क्या बोला, मेलेबल होते हैं। मेलेबल का और डक्टाइल, ये आगे भी आएगी हमारी प्रॉपर्टी, वहाँ भी देखेंगे। यहाँ पे बता देता हूँ कि मेलेबल क्या होते हैं, शीट्स बनाई जा सके जिनकी, ऐसे एलिमेंट जिनकी शीट्स बनाई जा सके, जैसे लोहा है, आयरन है, आपकी चादर देखी होगी आयरन की, पीट पीट भाई उसकी चादर बनी हुई होती है, दरवाजों वगैरह पे लगी हुई होती है। एल्यूमिनियम फॉइल तो देखी ही होगी खाने वगैरह में रैप करने के लिए, या फिर आपने सिल्वर फॉइल देखी होगी मिठाइयों के ऊपर लगी हुई। क्या है ये, ये शीट्स की फॉर्म में ही तो है, तो मेटल को शीट्स की फॉर्म में बना सकते हैं। डक्टाइल का मतलब क्या हुआ, वायरिंग कर, वायर बना सक, बना सकते हैं, ठीक है ना। इनको वायर, जैसे आपने देखा हो लोहे की तार देखी होगी, कॉपर की तार देखी है, तांबे की, एल्यूमिनियम की देखी है, ठीक है ना। तो कपड़े सुखाते हो लोहे की तार पे, तो ऐसे क्या है कि वो वायर की फॉर्म में बना सके, इनको क्या बोलते हैं हम, Metals बोलते हैं। जबकि Non-Metals क्या होते हैं, Non-Metals होंगे जस्ट इसके अपोजिट, क्या कि ऐसे elements, elements that do not conduct, that do not conduct heat and electricity, electricity and are neither malleable, neither malleable nor ductile. भाई ऐसे एलिमेंट जो ना तो हीट कंडक्ट करते, ना इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते, ना ही उनकी शीट बनाई जा सकती, ना ही उनकी तार बनाई जा सकती। ऐसे एलिमेंट्स को हम क्या बोलते हैं, Non-Metals बोलते हैं। तो जब ये डक्टाइल वगटाइल नहीं होते तो क्या होते हैं, but they are ब्रिटल। ब्रिटल का क्या मतलब है? जैसे हमने कहा कि लोहा है, उसको अगर आप आयरन है उस पर हथौड़ा से पीटते हो तो फैलता है। अगर कोयला जो कि नॉन मेटल कार्बन है उसके अंदर, ठीक है, नॉन मेटल, उसको अगर आप हथौड़े से पीटोगे तो क्या होगा? टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। तो टुकड़ा टुकड़ा होना ही क्या हो गया? ब्रिटल, टूट जाएगा, ठीक है, तो टुकड़े हो जाएंगे उसको, तो वो क्या होते हैं? ब्रिटल होते हैं। एक तो आप ऐसे डिफाइन कर सकते हो इनको, ठीक है, नोट करते हुए चले, वीडियो को पॉज करें, नोट करें, या फिर आप इसको केमिकली डिफाइन कर सकते हो मेटल और नॉन मेटल को। आप बोल सकते हो कि ऐसे elements, elements that forms positive ions, positive ions बोले तो कैटायंस। कभी-कभी बच्चों को याद नहीं रहता है कैटायन पॉजिटिव थे कि एनायन पॉजिटिव थे कि निगेटिव थे, तो आप ऐसे याद कर लो कि देखो पॉजिटिव कैटायन, कैटायन मतलब जैसे काटा, काटा मतलब काट दिया तो ये पॉजिटिव, वो पॉजिटिव वाला क्या हो गया? एनायन, तो वो निगेटिव हुआ। तो elements that forms positive ions by losing electrons, यानी कि ऐसे एलिमेंट्स जो इलेक्ट्रॉन का लॉस करके, इलेक्ट्रॉन निकाल के पॉजिटिव आयंस बनाते हैं, उनको क्या बोलते हैं? Metals कहते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है। आगे हम इसको पूरा डिटेल में करेंगे जब आयनिक कंपाउंड पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो अभी जस्ट डेफिनेशन बता रहा हूँ। तो, अ, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज वो अगर निकल गया तो ओवरऑल एलिमेंट पे क्या आ गया? पूरे पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। तो पॉजिटिव आयंस बनाते हैं, कैटायंस बनाते हैं। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि Metals कैसे होते हैं? Metals होते हैं इलेक्ट्रो पॉजिटिव होते हैं, ठीक है जी, यानी इलेक्ट्रॉन देके उसने पॉजिटिव आयंस बनाए तो इलेक्ट्रो पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। ऐसे ही हम इसकी बात करें कि नॉन मेटल को हम दूसरी तरह से कैसे डिफाइन कर सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि ऐसे एलिमेंट्स, यानी कि elements that forms negative ions, तो अपोज इसका जस्ट उल्टा कर दो, निगेटिव आयंस को क्या बोलते हो आप? एनायंस कहते हैं। The, uh, that forms negative ions by gaining electrons, gaining electrons, यानी कि एक चीज़ तो पता लग गई हमें कि भाई Non-Metals क्या करते हैं, नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं, जबकि Metals क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, ठीक है। ये पॉजिटिव आयन कैटायन, ये तो ये निगेटिव आयन एनायंस बनाते हैं। एग्जाम्पल अगर देखते हैं मेटल की तो आपने सुना ही होगा, जैसे आयरन हो गया, सिंबल तो आपको याद होंगे ही, आयरन, कॉपर, मैग्नीशियम और आपने एल्यूमिनियम, सोडियम, पोटेशियम, ये सब क्या है? ये सब हैं कैल्शियम वगैरह, ठीक है, ये सब क्या है, ये Metals हैं। जबकि Non-Metals में आप देखो carbon, hydrogen, oxygen, chlorine, bromine, iodine etcetera, ये सब क्या है, Non-Metals हैं। तो मेटल नॉन मेटल आपस में react भी करते हैं, वो आगे आएगा, Ionic कंपाउंड बनाएंगे, ठीक है। तो इसी में अगर आपसे कोई पूछ ले कि सबसे ज़्यादा अमाउंट में जो अर्थ में जो मेटल मिलता है वो कौन सा है, तो आप बोलेंगे कि भाई सबसे ज़्यादा अमाउंट मिलता है एल्यूमिनियम अर्थ पे, उसके बाद आता है आयरन का नंबर, यानी कि सबसे ज़्यादा अमाउंट में अर्थ में एल्यूमिनियम है, उसके बाद आयरन का नंबर आता है, फिर आता है कैल्शियम का नंबर, उसके बाद में सोडियम का, फिर पोटेशियम का, ठीक है, इस तरीके से है। बाकी मैग्नीशियम, इस तरीके से ये कुछ एलिमेंट हैं। तो सबसे ज़्यादा अमाउंट में हमारे एल्यूमिनियम मिलता है अर्थ क्रस्ट में, उसके बाद आता है नंबर आयरन का। ऐसे ही अगर आपसे पूछ ले कि नॉन मेटल में सबसे ज़्यादा कौन मिलता है, तो नॉन मेटल में सबसे ज़्यादा Oxygen मिलती है, ठीक है। Oxygen के बाद में नंबर आता है हमारा सिलिकॉन का, फिर आता है फॉस्फोरस, फिर सल्फर वगैरह। तो सबसे ज़्यादा अर्थ में जो मिलता है नॉन मेटल वो Oxygen है, जबकि मेटल की बात करें सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम मिलता है, ठीक है। तो ये था हमारे इंट्रोडक्शन की बात हमने की, ठीक है। अभी अगला टॉपिक देखते हैं कि इनकी प्रॉपर्टीज़। तो पहले हम देखेंगे Physical Properties Metals की और साथ में नॉन मेटल की। तो मेटल की फिजिकल, मेटल और नॉन मेटल की Physical Properties में पहली आती है मेलेबिलिटी। तो मेलेबिलिटी किसको बोलते हैं? Property which allows the metal to be hammered into thin sheets is called malleability. यानी कि हथौड़े से पीट पीट के अगर हम चादर बना देते हैं तो ये वाली प्रॉपर्टी है, वो प्रॉपर्टी एलिमेंट की मेलेबिलिटी कहलाती है। जैसे आपने देखा होगा एल्यूमिनियम की फॉयल, सिल्वर की फॉयल, या फिर हमने कहा था भी लोहे की चादरें देखी होगी आपने, दरवाज़ों पे, लोहे के दरवाज़ों पे बनाने के, लगाने काम आती है, तो मेलेबिलिटी है। जबकि अगर मैं नॉन मेटल की बात करता हूँ तो नॉन मेटल मेलेबल नहीं होते। नॉन मेटल मेलेबल नहीं होते तो क्या होते हैं? दे आर ब्रिटल। यानी कि अगर इनको हथौड़े से पीटते हैं मेटल को तो ये तो चादर बनाते हैं, इनको अगर जो पीटते हैं तो टूट जाते हैं टुकड़ों में। जैसे पत्थर के ऊपर आप मारो तो वो चूरा चूरा हो जाता है, ऐसे चूरे हो जाएंगे Non-Metals, ठीक है। ऐसी आगे देखते तो दूसरी प्रॉपर्टी डक्टिलिटी। तो ये क्या होती है? ये वायर, वायर बना देते हैं, तो थिन वायर, पतली वायर बना देने वाली प्रॉपर्टी डक्टिलिटी कहलाती है। जैसे आपने लोहे की तार देखी होगी, एल्यूमिनियम की, कॉपर की, अलग-अलग टाइप के मेटल की वायर्स देखी होगी। हालांकि सबसे ज़्यादा जो मेल डक्टाइल जो मेटल है वो गोल्ड है, सोना। इसके लगभग एक ग्राम, एक ग्राम गोल्ड से लगभग दो किलोमीटर लंबी वायर खींची जा सकती है, बहुत ही पतली होगी। तीसरा आता है metals are good conductor of heat, ये हमने बात की ही थी। सबसे ज़्यादा जो बेस्ट कंडक्टर जो मानते हैं, सबसे बढ़िया उसको मानते हैं हीट का, वो सिल्वर है। हालांकि इलेक्ट्रिसिटी का भी सिल्वर ही है। थर्मल कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा होती है इसकी, यानी कि हीट सबसे ज़्यादा पास करता है ये सिल्वर। लेड, पीबी, ठीक है, ये सबसे पुअरेस्ट कंडक्टर है, यानी कि सबसे बेकार कंडक्टर है हीट का लेड। और इसके अलावा मरकरी भी पुअर कंडक्टर है, लेकिन सबसे पुअरेस्ट कंडक्टर कौन है, वो है लेड। फोर्थ कैटेगरी देखते हैं हम इसके फिजिकल प्रॉपर्टी की, तो metal are good conductor of electricity, जबकि नॉन मेटल ना तो हीट के अच्छे कंडक्टर होते हैं ना ही इलेक्ट्रिसिटी के अच्छे कंडक्टर होते हैं। तो यहाँ पर देखें सिल्वर बेस्ट कंडक्टर हीट का भी है और इलेक्ट्रिसिटी का भी है। तो सबसे ज़्यादा जो अच्छा जो, अ, इलेक्ट्रिक कंडक्टर माना जाता है वो सिल्वर है, ठीक है। लेकिन तारे जो घर में यूज़ करते हैं वायर, इलेक्ट्रिक वायर, तो सिल्वर तो भाई महंगा पड़ेगा, इसलिए सिल्वर की यूज़ ना करके क्या यूज़ करते हैं, कॉपर की वायर यूज़ करते हैं ना। गोल्ड, गोल्ड की तो कर ही नहीं सकते, इतना गोल्ड कहाँ से लाएंगे। एल्यूमिनियम तो सबसे जो ज़्यादा यूज़ होती है वो किसकी होती है, कॉपर की यूज़ होती है, क्योंकि कॉपर, अ, चांदी से, सिल्वर से सस्ता ही पड़ता है, ठीक है। नॉन मेटल की बात करें तो नॉन मेटल इलेक्ट्रिसिटी और, अ, हीट कंडक्ट नहीं करते, हालांकि इसका एक एक्सेप्शन है ग्रेफाइट, जो कि कार्बन का एक एलोट्रोप है। कार्बन क्या होता है, नॉन मेटल। तो ग्रेफाइट वही है जो पेंसिल के अंदर यूज़ करते हैं लिखने के लिए, ड्राई लुब्रिकेंट के तौर पर मशीनों में भी यूज़ होता है। तो ये क्यों ग्रेफाइट इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है और डायमंड होता है ना, डायमंड नहीं करता इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट। तो वो बात होगी, अ, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड वाले चैप्टर में, ये उसमें आएगा। तो उसके बाद हम बात करते हैं लस्चरस होते हैं मेटल, शाइनी होते हैं। मेटल का जो सरफेस है वो शाइनी होता है। नए नए जो मेटल लाते हैं तो चमकते हुए होते हैं, या मेटल को बीच में से कट कर देते हो कहीं से भी पुराना है, मान लो सरिया है, लोहे की रॉड है, जंग लगी हुई, लेकिन बीच में से काटते हो तो चमकता है। लेकिन कुछ समय बाद देखते हो तो ये चमकने वाली जो प्रॉपर्टी है वही क्या कह रहा है, लस्चरस। ये लस्चरस होते हैं, चमकते हैं, इसलिए इनका यूज़ ज्वेलरी, जो ज्वेलरी आभूषण बनाने में किया जाता है, ठीक है ना। लेकिन आप देखते हो कि कुछ समय बाद जो है Metals जो होते हैं वो डल पड़ जाते हैं, क्योंकि इनके ऊपर ऑक्साइड, सल्फाइड वगैरह की, कार्बो, कार्बोनेट वगैरह की इनके ऊपर क्या बन जाती है, लेयर बन जाती है, इसलिए थोड़े डल पड़ जाते हैं। जैसे Corrosion वाला आएगा तो हम पढ़ेंगे, चांदी है कुछ समय बाद काली पड़ जाती है, ठीक है ना, उसके ऊपर लेयर बन जाती है।
सिल्वर सल्फाइड की, ठीक है, तो वो काली पड़ जाती है, ठीक। तो शुरुआत में लाते हैं तो शाइनी होते हैं, लेकिन नॉन Metals क्या होते हैं? नॉन मेटल चमकदार नहीं होते, लस्चरस नहीं होते। लेकिन एक एक्सेप्शन है इसका, आयोडीन। आयोडीन एक नॉन मेटल है जो चमकदार होता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं Metals आर जनरली हार्ड। कैसे होते हैं? हार्ड होते हैं, ठीक है। तो हार्ड होते हैं, ठीक, बहुत ही ज़्यादा जो है लोहा आपने देखा ही है, ठीक है। तो लेकिन एक्सेप्शन है जैसे लिथियम, सोडियम और पोटेशियम। यहाँ से क्वेश्चन आता है कि कौन से मेटल है जिनको नाइफ, चाकू से काट सकते हैं। तो ये सॉफ्ट मेटल हैं। ये कौन से सॉफ्ट, इनको एल्कली मेटल भी बोलते हैं, एल्कली मेटल, क्योंकि ये एल्कली बनाते हैं। एल्कली मतलब वाटर सॉल्युबल बेस, पानी में घुलने वाले बेस। एल्कली, इनको एल्कली Metals भी बोलते हैं। सॉफ्ट मेटल होते हैं, इतने सॉफ्ट होते हैं कि इनको किससे काट सकते हैं? चाकू से काट सकते हैं, सोडियम, पोटेशियम, लिथियम को। नॉन मेटल तो सॉफ्ट ही होते हैं। Metals कैसे होते हैं? हार्ड, जबकि नॉन मेटल कैसे होते हैं? जनरली सॉफ्ट। एक्सेप्शन क्या है? डायमंड। डायमंड थोड़ी ना सॉफ्ट होता है, डायमंड तो सबसे ज़्यादा भाई हार्डेस्ट नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस है। कौन सा? डायमंड। डायमंड सबसे हार्ड सब्सटेंस है नेचर में पाया जाने वाला, जो कि कार्बन का ही एलोट्रॉप है। कार्बन क्या होता है? नॉन मेटल। तो जनरली नॉन मेटल सॉफ्ट होते हैं, लेकिन एक्सेप्शन है diamond. Metals are solid at room temperature. अगले प्रॉपर्टी है मेटल जो है नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे कैसे होते हैं? सॉलिड। लोहा रखा हुआ है सॉलिड है, एल्यूमिनियम रखा है सॉलिड है, लेकिन एक मेटल ऐसा है जो रूम टेम्परेचर पर क्या होता है? रूम टेम्परेचर पर लिक्विड होता है। क्या है वो? मरकरी है, ठीक है, मरकरी। तो जैसा कि मेटल जो है रूम टेम्परेचर पर क्या बोल लेते हैं? हार्ड होते हैं, एक्सेप्शन था मरकरी। ऐसे ही नॉन मेटल की बात करते हैं तो नॉन मेटल रूम टेम्परेचर पे सॉलिड भी हो सकते हैं, लिक्विड भी हो सकते हैं, गैस भी हो सकते हैं। जैसे सॉलिड की बात करें, कार्बन हो गया, ठीक है ना, जैसे कोयले की फॉर्म में, डायमंड की फॉर्म में, फॉस्फोरस हो गया। और लिक्विड की बात करें तो लिक्विड नॉन मेटल है ब्रोमीन। ब्रोमीन जो है नॉर्मल टेम्परेचर पे लिक्विड में होता है। और गैसियस की बात करें तो हाइड्रोजन है, ठीक है, क्लोरीन है, ब्रो, ठीक है, क्लोरीन है। तो ये क्या है? ये गैसियस Non-Metals है। आगे की बात करेंगे तो Metals की अलग अगली प्रॉपर्टी है कि Metals का जो मेल्टिंग यानी कि पिघलना, जिस टेम्परेचर पर पिघल जाए वो मेल्टिंग पॉइंट कहलाता है, और जिस टेम्परेचर पर उबल जाए, बॉयल हो जाए, उसको बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं। तो Metals का मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी हाई होता है, लेकिन यानी कि बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे, जैसे लोहे को बोले कि पिघलाना है तो क्या है भाई, कई सौ डिग्री टेम्परेचर चाहिए होता है उसको पिघलाने के लिए, तो हाई टेम्परेचर है। बॉइलिंग, बॉइलिंग तो और ज़्यादा हो जाएगा मेल्ट करने का। एक्सेप्शन क्या है इसके? एक्सेप्शन है गैलियम और सीजियम। तो गैलियम का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो कितना है?
थर्टी डिग्री सी और ट्वेंटी एट डिग्री सी है सीजियम का। ये ऐसे Metals हैं जो हाथ में रखे तो पिघल जाते हैं, हाथ में रखते ही पिघल जाते हैं। जबकि नॉन मेटल का जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है वो लो होता है। लेकिन एक्सेप्शन देखें तो डायमंड जो कि हार्डेस्ट सब्सटेंस था, इसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी हाई है। बाकी नॉर्मल Metals, Non Metals का मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट लो होता है। लास्ट Physical प्रॉपर्टी देखते हैं तो Metals आर सोनोरस। सोनोरस का मतलब क्या होता है? साउंड प्रोड्यूस करते हैं, इसलिए घंटियां यानी कि बेल बनाने के काम आते हैं मेटल, जबकि नॉन मेटल सोनोरस नहीं होते हैं। तो ये थे मेटल और नॉन मेटल की Physical प्रॉपर्टीज। अभी हम बात करते हैं मेटल की, सबसे पहले बात करेंगे मेटल की केमिकल प्रॉपर्टी और उसके बाद नॉन मेटल की केमिकल प्रॉपर्टी। तो स्टार्ट करते हैं मेटल की केमिकल प्रॉपर्टीज। तो इन केमिकल प्रॉपर्टीज़ की हमें बात करनी है Metals के। पहले हम मेटल की केमिकल प्रॉपर्टीज़ कर रहे हैं, तो पहले हम बात करेंगे reaction with, reaction of metals with oxygen, फिर उसके बाद मेटल की रिएक्शन वाटर के साथ में, जिसमें हम Cold, हॉट और steam के साथ में मेटल की रिएक्शन करेंगे। उसके बाद reaction with acids, dilute acids के साथ में जो हाइड्रोजन गैस निकलती है, एसिड बेस वाले चैप्टर में भी देखा था आपने, वहाँ पर पढ़ा था कि एसिड की रिएक्शन मेटल के साथ में, यहाँ पे मेटल की रिएक्शन एसिड के साथ में। और रिएक्शन विद सॉल्ट सॉल्यूशन, यानी कि मेटल की रिएक्शन सॉल्ट सॉल्यूशन के साथ में, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, जो कि first chapter chemical reaction and equation में पढ़े थे। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं reaction of metals with oxygen. तो Oxygen के साथ में जब कोई मेटल react करता है तो मेटल ऑक्साइड बन जाती है। ये मेटल ऑक्साइड भाई जनरली मैक्सिमम मेटल ऑक्साइड पानी में घुलती नहीं है, लेकिन कुछ ऐसी भी हैं जो घुल जाती हैं और घुल के क्या बना देती हैं, एल्कली बना लेती है, यानी कि वाटर सॉल्युबल बेस बना लेती है। तो मेटल ऑक्साइड क्या होती है, नेचर में बेसिक होती है। बेसिक बोले तो सात से पीएच जिसका ऊपर होता है, यानी कि ये रेड लिटमस पेपर को क्या कर देंगी, ब्लू में कन्वर्ट कर देंगी। अगर गीला लिटमस पेपर लेके जाओ इनके पास में तो क्या करेगी, ये रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देगी। बी से बेस, बी से ब्लू, ऐसे याद कर लो, ठीक है। तो ब्लू कलर मतलब बेस होगा। तो हमें रिएक्शन किस किस के साथ करनी है, इन Metals की रिएक्शन Oxygen के साथ में करनी है। तो पहले हम देखते हैं, देखिए सोडियम की रिएक्शन, सोडियम मेटल की रिएक्शन Oxygen के साथ में। तो Oxygen के साथ में करते हैं तो गैस होती है, तो क्या बनेगा भाई, जैसे कहा कि मेटल है Oxygen मेटल ऑक्साइड बनेगा, तो हमारा क्या बन जाएगा, सोडियम ऑक्साइड बन जाएगा। ठीक है, तो क्या फॉर्मूला एन ए टू ओ। भाई आपको फर्स्ट चैप्टर में भी बता रखा है हमने, वीडियो आप देख सकते हैं फर्स्ट चैप्टर की, कैसे बनता है। एन ए के ऊपर प्लस वन चार्ज होता है, Oxygen के ऊपर माइनस टू, तो ये वन आ जाएगा ओ के नीचे, तो वन है तो वन का वन ही रह जाएगा, ओ के नीचे तो खाली ओ लिख देते हैं, और ये टू जो है वो एन के नीचे, एन के चरणों में चला जाएगा, यानी कि ये लो एन टू ओ बन गया। तो क्या बन गया ये, ये बन गया सोडियम ऑक्साइड। ऐसे ही पोटेशियम की बात करते हैं तो पोटेशियम क्या बनाएगा, पोटेशियम बनाएगा के टू ओ, पोटेशियम ऑक्साइड। तो ये दोनों जो ऑक्साइड होती हैं, हमने कहा कि कुछ मेटल ऑक्साइड ऐसी होती है जो पानी में घुल जाती हैं, तो ये दोनों पानी में घुल जाती हैं, वाटर में घुल कर क्या बना लेती हैं, वाटर में घुलकर ये बेस यानी कि एल्कली बोलते हैं। वैसे तो वाटर सोल्यूबल बेस को क्या बोलते हैं, एल्कली बोलते हैं, एल्कली बना लेते हैं। कैसे, देखिए ऐसे बनाएंगी, जैसे हमने कहा कि एन ए टू ओ है तो वाटर एच टू ओ, तो क्या बनाएगी, क्या बनाएगी, देखो यहाँ पर एन ए टू है तो पानी में घोल लेगा तो एच लगाओगे एन ए ओ एच, ठीक है, क्या बनता है, एन ए ओ एच बन जाता है। ठीक है, इसको बैलेंस कर लो आप, तो यहाँ से क्या दो एन ए हैं तो एक एन ए है तो क्या दो लगाओगे, दो क्या है एच है तो दो एच हो गए, और एक और एक दो ओ वन, इधर की साइड में दो ओ हैं, एक और एक दो, इधर भी दो से मल्टीप्लाई सबके साथ हो रही है, तो ओ भी कितने हो गए दो। तो क्या बन गया ये, ये बन गया सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड बोले तो ये है बेस। ऐसे ही आप के के टू ओ जो बना था इसको पानी में जब घोल दोगे, मिलाओगे तो क्या बनेगा, के ओ एच, ये भी एल्कली ही है। क्या है ये, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, कास्टिक सोडा और कास्टिक पोटास बोलते हैं जनरली इनको। तो ये क्या होगी, ये सोडियम पोटेशियम की रिएक्शन Oxygen के साथ में, मैग्नीशियम की रिएक्शन करते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं मैग्नीशियम के साथ में। तो मैग्नीशियम जनरली ऐसे ही जैसे भाई ये तो बहुत तेज़ी से react करते हैं, जो सोडियम और पोटेशियम जो मेटल हैं ये बहुत तेज़ी से react करते हैं Oxygen के साथ में, यानी कि बोल सकते हैं they react more vigorously, more vigorously यानी कि बहुत तेज़ी से Oxygen के साथ में, हल्का सा मॉइस्चर मिल जाए, Oxygen मिल जाए, बहुत तेज़ी से react करते हैं। और सोडियम तो ऐसा है कि मॉइस्चर मिल जाए तो आग पकड़ लेता है ये तो, जो सोडियम है। ठीक है, तो ये तो बहुत ज़्यादा वो अधिक वॉयलेंटली बहुत तेज़ी से react करते हैं। तो इसीलिए नॉर्मल हम सोडियम को नॉर्मल नहीं रख सकते, तो क्यों, क्योंकि हवा से react करेगा और react करके क्या पिघलना शुरू करेगा, आग लग जाएगी। ठीक है, पानी में डालते तब भी आग लग जाती है, अभी आगे पढ़ेंगे ना वाटर के साथ में देखो तब भी आग लगेगी। तो इसीलिए बात आपको एग्जाम में क्वेश्चन ये आता है कि जब उसको भाई आग लग जाती रखे कहाँ है इसको, तो रखते कहाँ है इनको, सोडियम पोटेशियम को जो ये नॉर्मल में आग पकड़ लेते हैं हवा के साथ में react करके, हीट निकलती है काफ़ी।
तो इनको कैरोसिन ऑयल, मिट्टी का तेल बोलते हैं जिसको नॉर्मली, तो कैरोसिन ऑयल के अंदर रखते हैं इसको। इससे क्या होता है, ये हवा के सीधे कांटेक्ट में नहीं आ पाता और फिर इसकी रिएक्शन एयर के साथ में नहीं हो पाती सोडियम की। तो इसलिए इनको क्वेश्चन आता है कि कैरोसिन कि सोडियम को कैरोसिन ऑयल के अंदर स्टोर करके क्यों रखा जाता है। तो आप बोलोगे कि हवा से यानी एयर से रिएक्शन ना हो पाए इसलिए रखते हैं उसके अंदर। अगर हो जाएगी तो क्या होगा, ये चीज़ होगी, ठीक है ना, एन टू ओ बन जाएगा और आग पकड़ लेगा। इसलिए क्या करते हैं उसको बचाने के लिए तो कैरोसिन ऑयल में क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। जबकि मैग्नीशियम, मैग ये तो हवा में रखा रखा रिएक्ट कर लेता है, मैग्नीशियम हवा में रखा हुआ ऐसे रिएक्ट नहीं करता कि बस हवा में रख रही है और हो गया रिएक्शन उसके साथ में ना। मैग्नीशियम को पहले गर्म, अगर नॉर्मल गर्म करते हैं ना, जलाते हैं उसको, भाई हवा की प्रेजेंस में ही जलाया जाएगा। तो मैग्नीशियम को अगर हम जलाते हैं प्लस Oxygen, एयर है तो Oxygen, क्या करें, गर्म, ये गर्म का साइन है, तब जाके ये क्या करेगा, तब जाके ये रिएक्ट करता है। तो बैलेंस करेंगे, दो Oxygen है, इधर एक Oxygen है, दो लगाएंगे यहाँ पर, दो एम जी हो गए तो दो इधर लगा दिया है, तो क्या बन जाएगा, ये मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया, ठीक है। मैग्नीशियम ऑक्साइड ये भी क्या होता है, ये भी पानी में घुल के क्या करेगा, ये भी बेस बनाएगा, यानी कि ये भी लिटमस, रेड लिटमस को ब्लू कर देगा, ठीक है। तो हमने देखा कि भाई सोडियम पोटेशियम तो एकदम से क्या कर गए, नॉर्मल बिना कुछ गर्म करे एयर से रिएक्ट करके इसको जलाना पड़ा। इसका मतलब सोडियम क्या है, सोडियम पोटेशियम, सोडियम और पोटेशियम क्या है, मैग्नीशियम से कई गुना ज़्यादा रिएक्टिव हैं। तो मैग्नीशियम सोडियम पोटेशियम से कम रिएक्टिव है, ठीक है जी। उसके बाद में हम आगे देखते हैं कि एल्यूमिनियम के साथ में, तो एल्यूमिनियम के साथ में जब रिएक्ट करते हैं, एल्यूमिनियम की बात कर रहे हैं अभी, एल्यूमिनियम और जिंक दोनों एक तरीके के नेचर दिखाते हैं। तो एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट करेंगे तो क्या बनेगा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। तो ए एल के ऊपर क्या चार्ज होता है, आप ऐसे बना, ए एल के ऊपर प्लस थ्री होता है, Oxygen के ऊपर माइनस टू, तो ये ओ कहाँ जाएगा, ए एल के नीचे, तो क्या लिखोगे ए एल टू, और ये थ्री कहाँ जाएगा, ओ के चरणों में, यानी कि यहाँ पर A L two O three. तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मूला ये है, बच्चे ए एल ओ लिख के आ जाते हैं, तो ऐसा नहीं करना, चार्ज के अकॉर्डिंग बनता है कंपाउंड। तो ए एल टू, दो ए एल है हुए, इधर एक ए एल है तो दो लगाया तो बैलेंस हो गया, इधर तीन, इधर तीन हो गए और इधर कितने हैं, दो हैं, तो ये तो मिस्टेक हो गया। तो आप क्या करोगे नॉर्मली, आप सबसे पहले क्या करो, आप सबसे पहले Oxygen को क्या करो, जिसके एटम ज़्यादा सबसे पहले उसको बैलेंस करो। तो इधर कितने हैं, तीन, इधर कितने हैं, दो, तो भाई बैल एलसीएम लेके कितना आ जाता है, छः, तो इधर छः बनाऊँ तो इधर थ्री आ जाएगा। इसको छः बनाने हैं तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा यहाँ पर, यहाँ पर टू, तो तीन की दो से मल्टीप्लाई करोगे तब छः आ जाएगा, लेकिन साथ में ए एल भी क्या हो गए, चार, तो यहाँ पे क्या लिखोगे, अब लिखोगे फोर।
तो क्या बन गया, चार ए एल है, ठीक है, चार ए एल हो गए हैं, और छः क्या हो गए Oxygen, तो छः Oxygen हो गए हैं। इस तरीके से बैलेंस हुआ, ठीक है। ऐसे ही हम जेड एन की बात करते हैं, Z N plus O two, तो क्या बन जाता है, जेड एन ओ, तो बैलेंस कर लेते हैं, दो ओ टू हैं और ये मतलब एक ओ है तो दो लगाया, जेड एन दो हो गए, इधर भी दो लगा दिया। ये बैलेंस करना हमने फर्स्ट चैप्टर वाली वीडियो में दिखाया था, बनाया सिखाया था। अगर आपको नहीं आता है तो आप पहले फर्स्ट चैप्टर वाली वीडियो देखे जाके उसके बाद यहाँ पर आए। तो ये बैलेंस हो गया। अब यहाँ पर एक चीज़ स्पेशल बता देता हूँ कि यहाँ से क्वेश्चन आया था बोर्ड के 2019 में सीबीएसई बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि Amphoteric Oxide क्या होती है, एक्सप्लेन कीजिए एक एग्जाम्पल की हेल्प से। तो आप ध्यान रखें कि ये जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड हैं, ये दोनों कैसी हैं, ये दोनों एम्फोटेरिक, Amphoteric ऑक्साइड्स हैं। Amphoteric Oxide वो होती हैं जो एसिड और बेस दोनों की तरह बिहेव करती हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, Amphoteric Oxide बोलते हैं। वीडियो पॉज करके आप नोट कर सकते हो, मैं मिटा रहा हूँ यहाँ से, ठीक है। तो Amphoteric Oxide क्या होती है, जो एसिड और बेस दोनों की तरह बिहेव करती है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ क्या होती है amphoteric oxides, which behave both, both acid and base, which behave as both acids and base, जो दोनों की तरह बिहेव करती है। तो देखिए जैसे हमने क्या, क्या कहा कि L A L two O three ये बनी थी, तो मैंने यहाँ लिख दिया A L two O three, या फिर मैंने लिख दिया Z N O, Z N O बन गई थी, दोनों में से कोई भी ले ली, ठीक है। मान लीजिए क्या ले लिया, जेड एन ओ ले लिया। अब यहाँ पर पहले मैं क्या करूँ, अगर ये एम्फोटेरिक है, एसिड और बेस दोनों की तरह बिहेव करती है, तो आपको याद होगा, अगर याद नहीं है तो यहाँ पे आ जाएगा, आपको याद रखना है, एसिड जब भी बेस के साथ में रिएक्शन करता है, एसिड और बेस जब भी आपस में रिएक्शन करते हैं तो क्या बनता है, सॉल्ट और वाटर, सॉल्ट और वाटर बनता है। अगर सॉल्ट और वाटर बन गया तो इसका मतलब ये सही है। तो पहले मैंने इसको एसिड के साथ में रिएक्ट कराया, ठीक है। तो एम्फोटेरिक, ऐसे क्वेश्चन आया था कि एम्फोटेरिक है कि नहीं है, एक्सप्लेन कैसे करो। तो ये जिंक ऑक्साइड ही मैंने एसिड की तरह करा, इसको एसिड के साथ में रिएक्ट कराया। अगर यहाँ पे सोल्ट और वाटर बन गया तो इसका मतलब क्या है, इसने बेस की तरह बिहेव किया। तो यहाँ पर क्या बनता है, पहले यहाँ पर बनता है Z N C L two plus H two, hydrogen gas, ठीक है, सॉरी H two O water. ठीक है, तो यहाँ पर Z N C L two ये क्या बना है, सॉल्ट है, और एच टू ओ क्या है, वाटर है। तो सॉल्ट और वाटर बना, ठीक है, कब, जब जिंक ऑक्साइड ने एसिड के साथ में react किया। ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, अब ZnO के साथ में मैं NaOH लगा देता हूँ। NaOH क्या है, बेस। अगर अब यहाँ पर यानी कि पहली रिएक्शन में जिंक ऑक्साइड ने कैसे बेस की तरह बिहेव किया था, इसलिए सॉल्ट वाटर बना। अगर दोबारा से सॉल्ट वाटर बन गया तो इसका मतलब मैंने बेस के साथ में react किया है तो अब वो एसिड की तरह बिहेव किया। अगर ये एसिड की तरह बिहेव करेगा तो यहाँ पर दोबारा सॉल्ट और वाटर बनना चाहिए। तो देखिए क्या बनता है, N A two Z N O two बनता है, यानी कि सोडियम जिंकेट क्या है, एक सॉल्ट है, ये बनता है प्लस वाटर, ये तो फिर से बन गया। इसका मतलब पहली रिएक्शन में जिंक ऑक्साइड ने बेस की तरह बिहेव किया, एसिड के साथ मिलकर सॉल्ट वाटर बनाया, और दूसरी रिएक्शन में जिंक ऑक्साइड ने एसिड की तरह बिहेव किया, बेस के साथ मिलके सॉल्ट और वाटर दोबारा से बना दिया। ठीक है, तो ये तो रिएक्शन थी किसके साथ में, इसकी जिंक की Amphoteric Oxide की। ऐसे ही आपने सुना होगा कि आयरन वाला, आयरन की जो रिएक्शन है वो देख लेते हैं Oxygen के साथ में। तो देखिए आयरन जब Oxygen से react करता है तो बनाता है फेरिक ऑक्साइड। देखिए तो आयरन है, आयरन प्लस क्या Oxygen के साथ में react करता है तो क्या बनाता है, F E three O four, ये क्या बनाता है, फेरिक ऑक्साइड बनाता है ये, यानी कि बोलते हैं रस्ट लग जाता है, जंग लग जाता है। तो इसको बैलेंस भी कर लो आप। तो यहाँ पे तीन एफ ई है तो इधर क्या थ्री आ गया, और यहाँ पे चार Oxygen है तो यहाँ पे दो है तो दो लगा दिया, टू ओ टू, क्या बन गया, फेरिक ऑक्साइड। जंग लगता है ना, वो चीज़ है, रस्ट लग जाता है, रस्ट। ठीक, एक आती है कॉपर के साथ में, तो कॉपर के साथ में जब Oxygen react करती है तो क्या बनता है, सी ओ ओ, कॉपर ऑक्साइड बनता है, कॉपर, कॉपर ऑक्साइड बनता है। ये वही है, तांबे की तार को आप जला के देखना, आग के ऊपर रख के काली पड़ जाती है। तार को, तांबे की तार को आग के ऊपर रखना आप, मोमबत्ती लगा के या गैस के ऊपर, ठीक है, तो क्या पड़ जाती है, काली पड़ जाती है। इसलिए हम बोलते हैं कॉपर ऑक्साइड को ब्लैक ऑक्साइड। खुद करके देखिएगा आप, पता लग जाएगा आपको, काली पड़ जाती है तो ब्लैक ऑक्साइड बोलते हैं, इसलिए कॉपर ऑक्साइड को। बैलेंस करोगे तो यहाँ पर क्या दो Oxygen है, यहाँ पर एक है, तो यहाँ पर दो लगाया, दो लगाया तो कॉपर भी दो हो गया, तो इधर दो लगा दिया, ठीक है। तो कॉपर ऑक्साइड कैसी होती है, ब्लैक ऑक्साइड है, ठीक है। तो ये क्या थे, ये थे हमारे रिएक्शन विद Reaction of metal with oxygen. अभी हम आगे बात करते हैं रिएक्शन विद वाटर, किसकी? Reaction of metal with water. तो बच्चों अभी देखते हैं हम reaction of metals with water, water के साथ में मेटल की रिएक्शन। तो यहाँ पे हमें बात करनी है जो वाटर है वो तीन तरह के लेने हैं जो हमारे सिलेबस में दिए हैं। तो एक तो देख, बोला है कि reaction of metals with cold water, ठंडे पानी के साथ में, और मेटल की रिएक्शन उसके बाद में हॉट वाटर के साथ में, और मेटल की रिएक्शन स्टीम के साथ में। ऐसा क्यों दिया है? ऐसा इसलिए दिया है क्योंकि सभी मेटल ठंडे पानी से नहीं करेंगे, ठीक है, कुछ गर्म पानी से और कुछ स्टीम से करते हैं। कहने की बात यह है कि जो बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव मेटल होगा वो तो ठंडे से भी कर लेता है। जो ठंडे से कर लिया, जिस मेटल ने ठंडे पानी से रिएक्ट कर लिया कोल्ड वाटर से, इसका मतलब कितना ज़्यादा रिएक्टिव होगा। और उसके बाद में हॉट वाटर, यानी कि वो मेटल जो जिनको पानी से रिएक्ट कराने के लिए पहले पानी को गर्म करना पड़ेगा, यानी कि वो उन मेटल से लेस रिएक्टिव है। तो देख लो, पानी के साथ में रिएक्ट करने के लिए पहले गर्म करना पड़ेगा पानी को, इसका मतलब क्या, ऐसे मेटल जो कोल्ड वाटर से करते हैं रिएक्ट, रिएक्ट उनसे कम रिएक्टिव वो मेटल हैं जो हॉट वाटर से करते हैं। और ऐसे भी कुछ मेटल हैं जो ना ठंडे ना गर्म से, उनको स्टीम चाहिए, यानी कि वो और भी ज़्यादा लेस रिएक्टिव है। तो ये चीज़ें याद रखनी है। तो कोल्ड वाटर से हमें यहाँ पर बात करनी है, जैसे सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम, ये क्या करते हैं, ये ठंडे पानी से रिएक्ट कर जाते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा क्या है, रिएक्टिव हैं। और ऐसे मेटल जो हॉट वाटर से करते हैं उनमें आएगा जैसे मैग्नीशियम के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। मैग्नीशियम जनरली हमने एयर के साथ भी देखा था, वहाँ पर भी इसको क्या करना पड़ा था, एयर के साथ में रिएक्ट कराने के लिए गर्म करना पड़ा था, यानी जलाना पड़ रहा था आग में, ठीक है, तब जाके उसने रिएक्ट की थी। यहाँ पर भी वाटर को गर्म करना पड़ा, यानी कि ये मैग्नीशियम इनसे लेस रिएक्टिव मेटल है सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम से। और कुछ मेटल ऐसे होते हैं जो स्टीम, यानी कि ना तो ठंडे ना गर्म पानी से रिएक्ट करते हैं, स्टीम से, जैसे एल्यूमिनियम, जिंक और एफई, आयरन। ये तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव ये है, ये बीच वाला, और ये लेस रिएक्टिव है। ऐसा एक चीज़ आपको और याद रखनी है, जो ठंडे पानी से रिएक्ट कर जाए तो क्या वो हॉट से और स्टीम से करेगा? तो आप कहोगे बहुत ही ज़्यादा तेज़ी, तेज़ी से रिएक्ट करेगा। भाई ठंडे पानी से जो मेटल रिएक्ट कर जाए, इस हॉट वाटर से तो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से रिएक्ट करेगा, और स्टीम से तो उससे भी ज़्यादा तेज़ी से रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो ये जैसे मैग्नीशियम है तो मैग्नीशियम हॉट वाटर से तो करेगा, कोल्ड से नहीं करेगा, स्टीम से और तेज़ी से करेगा, ठीक है। तो आगे देखते हैं। तो आपको हमेशा याद रखना है कि रिएक्शन शुरू करने से पहले इनकी इनकी रिएक्शन, हम सबकी रिएक्शन करेंगे वाटर के साथ में, उससे पहले आपको याद रखना है कि जब भी जब भी मेटल वाटर से react करेगा, किससे? वाटर से react करेगा, वहाँ कुछ ना कुछ कंफ्यूजन बच्चे को हो जाती है कि कब मेटल हाइड्रोक्साइड बनेगा, कब, अ, जो है मेटल ऑक्साइड बनेगी। तो वो कंफ्यूजन दूर कर लो अपना कि मेटल जब वाटर से react करेगा तो क्या बनेगा, मेटल हाइड्रोक्साइड बनेगा, और क्या निकलेगी, हाइड्रोजन गैस निकलेगी, ठीक है। लेकिन जब मेटल, जब मेटल steam से, steam से react करेगा तो क्या बनेगा, मेटल ऑक्साइड बनेगी और हाइड्रोजन गैस निकलेगी। तो याद रखिएगा वाटर के साथ में हाइड्रोक्साइड, जैसे बोलते हैं ना N A O H, K O H, ये बनेगी। और steam के साथ में जब मेटल react करेगा तो मेटल ऑक्साइड बनेगी, जैसे N A two O, K two O, ठीक है, ये बनेगी। तो ये चीज़ ध्यान रखना है, ये बच्चे में कंफ्यूजन हो जाता है कि कहाँ पर हाइड्रोक्साइड बनाए और कहाँ पर ऑक्साइड बनाए, क्योंकि एनसीईआरटी में भी सिंपल, अ, जैसे आपको या बाकी रिएक्शन में आपको मिल जाएगा जहाँ पर एच टू ओ लिखते हैं, तो आपको देखना है अगर यहाँ पर लिक्विड ब्रैकेट में एल लिखा हुआ है तो इसका मतलब वो वाटर की बात कर रहा है, और अगर ये एच टू ओ और ब्रैकेट में जी लगाया तो क्या है, वो गैस की बात कर रहा है। और जब भी गैस होगा तो आपको मेटल ऑक्साइड बनानी है, ना कि हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं पहले, अ, रिएक्शन। भाई सोडियम की रिएक्शन आती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। Reaction of sodium metal, sodium metal with water, और कौन से वाटर से कर लेता है, Cold वाटर, ठंडे पानी से भी कर लेता है, ठीक है, बाकी हॉट से भी कर लेगा, steam से भी कर लेगा। तो सोडियम की बात करते हैं तो सोडियम जब देखिए सोडियम मेटल आ गया, वाटर, वाटर की बात करते हैं, Cold वाटर है तो एच टू ओ और ब्रैकेट में क्या लगाओगे, लिक्विड। ये सोडियम क्या होता है, सॉलिड, तो यहाँ पर ऐसे लिख सकते हो आप। उसके बाद में क्या किया, रिएक्शन किया, तो क्या बनेगा, देखो मेटल और वाटर क्या बनेगा, मेटल हाइड्रोक्साइड N A O H और हाइड्रोजन गैस निकल गई, ठीक है, हाइड्रोजन गैस निकल गई। तो ये क्या बना, N A O H metal hydroxide, ठीक। अब यहाँ पर आपको अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो आपको मिलेगा कि भाई, अ, एक कंपाउंड के बारे में पूछ लेगा कि एक मेटल एक्स है, पानी में घोले जाने पर ऐसे ऐसे आवाज़ आती है। तो आपको मैं बता दूं इस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो आपको बताऊं कि रिएक्शन जब होती है तो सोडियम क्या करता है, पानी के ऊपर ऐसे जैसे, अ, मोती होता है इस तरह से मूव करता है, पानी के सरफेस पर मूव करता है और एक इस तरह से हिसिंग साउंड एक, अ, प्रोड्यूस करता है वो, और उसके बाद जस्ट थोड़ी देर बाद वो फट जाता, आग लग जाती है उसके अंदर। तो यानी हम बोलते हैं कि सबसे पहले सोडियम मेटल क्या करता है, सबसे पहले सोडियम मेटल क्या करता है, sodium metal starts moving on water surface, पहले वाटर के सरफेस पर मूव करता है, ठीक है। और साउंड कैसी आती है, प्रोड्यूस हिसिंग साउंड, इस तरह की हिसिंग साउंड प्रोड्यूस करता है ऐसे। और उसके बाद में भाई हीट इतनी ज़्यादा निकलती है यहाँ से, हीट इतनी ज़्यादा निकलती है कि मान लीजिए पानी के अंदर, पानी के अंदर हमने ये पानी है, मान लीजिए वाटर है, और इसमें हमने सोडियम डाला था, तो सोडियम डाला तो सोडियम क्या करेगा, सोडियम रिएक्शन कर रहा है तो क्या निकल रही है, हाइड्रोजन गैस निकल रही है उसमें से। लेकिन हीट इतनी ज़्यादा होती है कि जो ये हाइड्रोजन गैस निकलने वाली होती है ना, ये आग पकड़ लेती है, इसी वजह से एक्सप्लोजन, विस्फोट होता है हल्का सा। तो प्रोड्यूस हिसिंग साउंड, ठीक है। और फाइनली क्या होता है, एक हल्की सी आवाज़ आती है, एक्सप्लोजन होता है, लिटिल एक्सप्लोजन, ठीक है। यानी कि जो हाइड्रोजन गैस निकल रही थी वो अचानक से आग पकड़ लेती है क्योंकि हीट बहुत ज़्यादा निकलती है इस रिएक्शन के दौरान, ठीक है। तो ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन का भी एग्जाम्पल है, इसलिए वो आग पकड़ लेता है। इसलिए बोलते हैं सोडियम मेटल क्या है, बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव है। तो ये थी रिएक्शन। तो आपसे इस तरह से एक्स वाई करके जैसे बोल देगा कि भाई एक मेटल एक्स है, वाटर के साथ में रिएक्ट करते हैं तो एक प्रोडक्ट वाई बनता है और हिसिंग साउंड प्रोड्यूस होती है और एक्सप्लोजन होता है, तो आपको ऐसी इस तरह से पहचान लेना है। तो हिसिंग साउंड के साथ में कौन, हिसिंग साउंड के साथ में सोडियम रिएक्ट करता है वाटर के साथ में, ठीक है। ऐसे ही पोटेशियम करेगा। तो हम ये, और एक चीज़ और आपको याद रखनी है कि ये वॉयलेंटली होती है रिएक्शन, वॉयलेंटली यानी कि sodium react with cold water violently, यानी कि बहुत तेज़ी से रिएक्ट करता है, ठीक है। पोटेशियम भी तेज़ी से करता है, तो वॉयलेंटली मतलब बहुत तेज़ी से करता है ये इसके साथ में। जबकि अगर हम यहाँ पर देखते हैं आगे कैल्शियम की बात करते हैं तो कैल्शियम कैसे रिएक्ट करेगा, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कैल्शियम। तो कैल्शियम कैसे करेगा, सोडियम पोटेशियम सेम तरीके से करेंगे। कैल्शियम थोड़ा हल्के यानी कि बोल सकते हैं लेस वॉयलेंटली, यानी इतना तेज़ी से नहीं करता है। मान लीजिए मैंने क्या किया, यहाँ पर पानी है, वाटर है, ठंडा पानी से कर लेता है सोड कैल्शियम भी। हमने इसमें कैल्शियम डाला, तो कैल्शियम जब हमने डाला तो कैल्शियम लेस वॉयलेंटली यानी कि इतनी ज़्यादा हीट नहीं निकलती जब कैल्शियम को पानी में डालते हैं। तो कैल्शियम से भैया देखो, कैल्शियम है प्लस ठंडा पानी है लिक्विड, क्या बना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना एक्वस सॉल्यूशन, और क्या निकली, हाइड्रोजन गैस। आप इसको बैलेंस कर सकते हो, <clears throat> ठीक है। बैलेंस करने के लिए आपने ये लगाया, ठीक है, और ये होते यहाँ पे दो एच हुए, यहाँ पर, यहाँ पर दो और दो चार एच हो गए, इधर भी चार एच हो गए, दो ओ हैं और इधर भी दो ओ हैं, ठीक है। ये आपका बैलेंस हो गया यहाँ पे, ठीक है।
उसके बाद में हम देखते हैं तो यहाँ पर क्या निकली, हाइड्रोजन गैस, जो कि निकलती है, देखो मेटल हाइड्रोक्साइड पानी के साथ में जब भी react करेगा, तो जब यहाँ से ये इसमें पानी में डाला है कैल्शियम, तो इससे क्या निकली है, हल्की हल्की क्या हो रही है, रिएक्शन हो रही है, बहुत तेज़ी से नहीं होती और हीट भी ज़्यादा नहीं निकलती है। तो यहाँ से क्या निकल रहे हैं, हाइड्रोजन गैस निकल रही है। तो ये हाइड्रोजन गैस जो निकलती है वो एकदम से भाई वहाँ पे तो जल जा रही थी, एकदम से, अ, एक्सप्लोजन हो जा रहा था, अ, सोडियम के साथ में। यहाँ पर जो गैस निकलती है हाइड्रोजन गैस, वो आराम आराम से निकलती है और इस कैल्शियम मेटल के सरफेस पर ही स्टिक हो जाती है, जिसकी वजह से ये क्या करता है, ये वाटर के सरफेस पर जो कैल्शियम है वो क्या करने लगता है, फ्लोट करने लगता है, ठीक है ना। तो आप लिख सकते हैं कि इसमें क्या हो गया, इसमें निकला हुआ कि हाइड्रोजन गैस क्या होती है, हाइड्रोजन गैस जो निकलती है इसमें लेस वॉलेंटली ये रिएक्शन है, तो हाइड्रोजन गैस क्या करती है, stick on the surface, surface of calcium metal, calcium metal के सरफेस पर ये स्टिक हो जाती है, इसलिए, इसलिए कैल्शियम मेटल क्या करेगा, तैरना शुरू कर देगा। Calcium metal starts, start float, start floating, ठीक है, पानी के सरफेस पर क्या करेगा, तैरना शुरू कर देगा। तो ये चीज़ याद रखनी है, ठीक है। अब इसमें और इसमें आपको ये चीज़ याद रखनी है कि यहाँ पर भी मैग्नीशियम भी क्या करेगा, वो भी तैरेगा, लेकिन ये हाई रिएक्टिव मेटल है, तेज़ी से करेगा, ठंडे पानी से कर लेता है, और ये हॉट वाटर के साथ में करेगा, तो इतना डिफरेंस है, ठीक है। तो ये किसके साथ था, reaction of calcium with cold water, तो लेस वॉयलेंटली, इतना तेज़ी से नहीं होती। अभी हम देखते हैं आगे, तो वीडियो को पॉज कर करके आप जो है नोट कर सकते हो, कॉपी पेन साथ में लेके चलें, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं रिएक्शन ऑफ मैग्नीशियम, और मैग्नीशियम ठंडे पानी से react नहीं करता, तो क्या हो जाएगा, हॉट वाटर से react करेगा, पानी को गर्म करना पड़ेगा। तो पानी को गर्म करना पड़ेगा, तो पानी तो अभी वाटर ही आ रहा है, steam तो आई नहीं है। Magnesium plus H two O क्या है, लिक्विड है, और क्या बनाएगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा और हाइड्रोजन गैस निकलेगी, ठीक है। बैलेंस आप कर सकते हो इसको, ठीक, ये हो गया लो <clears throat> बैलेंस। भाई दो और दो, चार हाइड्रोजन इधर हो गए हैं, चार हाइड्रोजन, दो की मल्टीप्लिकेशन नीचे की तरफ होगी, चार इधर हो गए, दो Oxygen है और इधर भी दो Oxygen है, एक एम जी इधर है, एक एम जी इधर है, तो ये बैलेंस हो गया। तो ये क्या निकल गई, ये गैस निकल गई हाइड्रोजन। अब यहाँ से सेम क्या होगा, सेम उसी तरीके से जब प-, गर्म पानी में हमने मैग्नीशियम को डाला क्योंकि ठंडे से react नहीं करता है, तो ये क्या करेगा, ये मैग्नीशियम जो डाला तो हाइड्रोजन गैस जो निकलती है वो उसके सरफेस पर स्टिक हो जाती है सेम कैल्शियम की तरह, और मैग्नीशियम मेटल क्या कर दे करेगा, ये पानी सरफेस पर तैरने लगेगा, फ्लोट करने लगेगा। बस डिफरेंस इतना है कि कैल्शियम मेटल ठंडे पानी से यानी कि ज़्यादा रिएक्टिव है और ये हॉट वाटर से react करता है मैग्नीशियम, तब ये तैरता है। तो दोनों तैरते हैं लेकिन ये कोल्ड से और ये हॉट वाटर से react करता है। तो आपको यहाँ पर ये चीज़ याद रखनी है। <clears throat> तो मैग्नीशियम तक हमने कर लिया है, उसके बाद में बात आती है स्टीम के साथ। तो स्टीम देखो, मेटल जब स्टीम के साथ react करता है तो मेटल ऑक्साइड बनती है, ना कि हाइड्रोक्साइड बनती है। तो देखते हैं मेटल की रिएक्शन किसके साथ में, reaction of metals with steam. तो स्टीम के साथ में करते हैं, भाप के साथ में, ठीक। भाप है तो पानी की ही है, तो वाटर एच टू ओ ही लिखा हुआ आएगा, लेकिन ब्रैकेट में आप जी लिखोगे, गैस। तो reaction of metals with steam, तो लो रिएक्टिविटी वाले करेंगे स्टीम के साथ में। तो पहले करते हैं हम किसकी, एल्यूमिनियम की। तो A L plus H two O, और देखो स्टीम है तो यहाँ पर हम एल ना लगाएंगे, लिक्विड हो जाएगा, तो क्या लगाएंगे, जी, गैस। और देखिए जब गैस के यानी कि स्टीम के साथ में react करेगा तो मेटल ऑक्साइड बनेगा। तो मेटल ऑक्साइड मतलब क्या, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है, A L two O three. कैसे बनेगा, ए एल के ऊपर, ए एल के ऊपर प्लस थ्री होता है और Oxygen के ऊपर माइनस टू। तो क्या हो जाएगा, ये माइनस टू नीचे ए एल के और ये प्लस थ्री ओ के नीचे आ जाएगा, तो क्या बन जाएगा, A L two O three. Formula बनाना आता ही होगा, नहीं बनाना आता है तो आप फर्स्ट चैप्टर की वीडियो को देख सकते हैं हमारे चैनल पे, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाएं और फर्स्ट चैप्टर की आपको वीडियो मिल जाएंगे विद क्वेश्चंस। तो इसके बाद में साथ में क्या निकली है, देखो हाइड्रोजन गैस निकली है साथ में, ठीक है। तो A L two O three, तो यहाँ पर क्या है, दो ए एल हैं, तो इधर क्या करेंगे आप, दो ए एल कर दीजिए। Oxygen कितना है यहाँ पर, तो पहले आपने दो एल कर दिया, ठीक है, कोई बात नहीं, ये आगे बैलेंस इस ऐसे दिक्कत आ जाए तो कोई नहीं, पहले ए एल से ही शुरुआत की तो दो एल लगा दिया, लेकिन आप देख रहे हैं Oxygen कितने हैं, तीन, और इधर कितना है, एक। तो पहले आप देखो ए एल और Oxygen दो में, दोनों में से Oxygen के एटम ज़्यादा हैं, तो पहले ज़्यादा एटम वालों को बैलेंस करना चाहिए। तो दो ऑक्सी, तीन Oxygen है और इधर केवल एक Oxygen है, तो इधर तीन इधर एक, तो हम क्या करेंगे, इधर तीन लगा दिया, तो Oxygen कितने हो गए, तीन हो गए, ठीक। उसके बाद में इधर कितने हैं, छः, छः क्या है इधर हाइड्रोजन, इधर कितने हैं दो, तो इधर कितने छः करने के लिए थ्री एच टू हो गया। अब देख लो आप, दो ए एल है, दो ए एल है, Oxygen तीन है, Oxygen तीन है, छः हाइड्रोजन, छः हाइड्रोजन, तो ये क्या हो गया, स्टीम के साथ में react करेगा। कौन, एल्यूमिनियम। उसके बाद में देखते हैं तो जेड एन, जिंक। जिंक जब वाटर के साथ में react करेगा तो वो वाटर कौन सी, मतलब स्टीम के साथ में, तो स्टीम मतलब गैस, गैस, तो जी लगाएंगे यहाँ पर। और उसके बाद में क्या है, जेड एन ओ। क्यों? क्योंकि क्या बना है, मेटल ऑक्साइड बना है, तो जेड एन ओ प्लस क्या बनेगा, आगे हाइड्रोजन गैस निकलेगी, तो ये निकल गई। अब यहाँ से क्या, ये तो ऑलरेडी बैलेंस है, तो ये जिंक ऑक्साइड बन गई। ऐसे ही आप क्या है, आयरन ऑक्साइड क्या, यानी कि जंग जब लगता है, रस्ट लगता है, वो वाली रिएक्शन हो जाएगी। इस तरीके से हम देखते हैं तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन हुआ भाई, सोडियम, पोटेशियम ये हुए, ठीक है। उसके बाद में नंबर आता है कैल्शियम का, ठीक है। उसके बाद में नंबर आता है किसका, मैग्नीशियम का, उससे कम रिएक्टिव है। और उसके बाद में आते हैं हमारे एल्यूमिनियम, जिंक और एफ ई। एक तरह से हमारी जो metal reactivity series है वो बनती जा रही है, ठीक है। तो ये थे reaction of metals with water. तो ये ध्यान रखेंगे कोल्ड, हॉट और स्टीम। अभी देखते हैं कि dilute acids के साथ में वा-, अ, मेटल कैसे react करते हैं। अभी आते हैं अगली रिएक्शन पे, जो कि है metals की dilute acids के साथ में। तो जनरली हम देखते हैं कि जो मेटल है वो dilute acid के साथ में react करके सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस निकालते हैं, सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। लेकिन ये वाला काम, हाइड्रोजन गैस निकालने का, सॉल्ट बनाने का काम, ये जो हाइड्रोजन से, मैं मैं ये कह सकता हूँ कि एसिड के अंदर जो एसिड है, एसिड की प्रॉपर्टी किसके कारण है, हाइड्रोजन के प्रेजेंस के कारण, हाइड्रोजन आयन की प्रेजेंस के कारण। तो मेटल क्या करते हैं, एसिड से उसका हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देते हैं। लेकिन ये वाला काम सिर्फ वही मेटल कर पाते हैं जो हाइड्रोजन से स्ट्रॉन्ग है, जो हाइड्रोजन से वीक है वो नहीं कर पाएंगे। यानी कि हम देख सकते हैं ये metal reactivity series है, तो इसमें हम देखते हैं, अभी तो हमने देखा ना सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, इस तरह से हमने यहाँ तक तो देख ही लिया था कि कौन सीक्वेंस है, अभी जस्ट देखा। तो यहाँ पर देखिए हाइड्रोजन कहाँ है, ये हाइड्रोजन है यहाँ पर। तो हाइड्रोजन से ऊपर जितने भी एलिमेंट्स हैं ये तो क्या करेंगे, हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देंगे उसके एसिड से, लेकिन जो नीचे है वो नहीं कर पाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं ये कहूँ कि जैसे सोडियम मेटल है, तो मैंने लिखा सोडियम प्लस एसिड, मैंने मान ले लिया एच सी एल। अब react करेंगे तो मेटल सॉल्ट, मेटल सॉल्ट अगर आपको नहीं पता कैसे बनेगा तो आप क्या करें, पहले आपको पता है हाइड्रोजन गैस, हाइड्रोजन गैस का फॉर्मूला तो पता है एच टू होता है, तो एच आपने निकाल दिया, यहाँ से बचा क्या एन ए और सी एल, तो एन ए और सी एल को आपने क्या कर दिया, नॉर्मल ऐसे लिख दिया, ठीक है, जो बचा वो जो सेम टू सेम ऐसे लिख दिया।
अब इसको बैलेंस करेंगे, इधर दो एच है, इधर एक एच है, तो यहाँ पे टू लगाएंगे, नीचे नहीं लगाते, यहाँ पे लगाते हैं। अब दो एच यहाँ पे लगाए तो सी एल भी कितना हो गया, दो, तो यहाँ पर दो लगाएंगे। अब ये दो लगाया तो एन ए सी एल तो दो हो गए, एन ए भी दो हो गए, तो इधर भी दो लगा देंगे। इस तरीके से क्या हुआ, सोडियम क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस निकली। तो मेटल जब भी react करता है एसिड से तो हाइड्रोजन गैस निकलती है। ऐसे ही और आगे अगर देखें तो, अ, जैसे मैग्नीशियम की रिएक्शन अगर हम करें, जैसे एच सी एल से ही कर लें या कोई और एसिड भी आप ले सकते हैं, तो क्या बनेगा, ये बनेगा M G C L two magnesium chloride और हाइड्रोजन गैस निकलेगी। भाई मैग्नीशियम क्लोराइड, अब देखो एम जी, एम जी के ऊपर प्लस टू चार्ज होता है, सी एल के ऊपर माइनस वन होता है, तो आप बना सकते हो उसको, ठीक है। तो यहाँ से ये बन गया मैग्नीशियम क्लोराइड, दो सी एल हैं तो यहाँ पर दो लगाएंगे, हाइड्रोजन भी दो हो गए तो दो तो हाइड्रोजन है ही, तो ये हो गया बैलेंस, ठीक है। ऐसे ही आप आगे और भी रिएक्शन को दिखा सकते हैं, जैसे आप सोडियम की दूसरे किसी मेटल से, जैसे हम बोल रहे हैं कि H two S O four से दिखा सकते हैं, एसिड तो ये भी है, तो क्या बनेगा N A two S O four sodium sulphate plus क्या निकलेगी, हाइड्रोजन गैस निकलेगी। क्योंकि एस ओ फोर के ऊपर माइनस टू चार्ज होता है तो इसलिए वो एन ए के साथ में नीचे आ गया, और एन ए के ऊपर प्लस वन होता है तो एस ओ फोर जो का तू रहा। ये पूरा डिटेल हमने फर्स्ट चैप्टर की वीडियो में पूरा सिखा रखा है, फॉर्मूला कैसे बनते हैं, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दो एन ए है, इधर दो आप लगा देंगे, ठीक है। एस ओ फोर एक, एक हुआ पूरा पूरा, तो ये एस ओ फोर एच दो है, एच दो, तो सोडियम सल्फेट बन गया। इस तरीके से क्या है कि वो जो Metals हैं वो, अ, एसिड के साथ में react करके क्या करते हैं, देखो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर रहा है, हाइड्रोजन का जो प्लेस था उसको उसने चेंज कर दिया, बाहर निकाल दिया हाइड्रोजन को उसने। लेकिन ये वाला काम हाइड्रोजन से जो स्ट्रोंग है, जो ऊपर लिखे हैं वही कर सकते हैं, जो हाइड्रोजन से नीचे वाले हैं वो नहीं कर पाएंगे। यानी कि अगर मैं, मैं कॉपर और मैं एच सी एल की react कर, रिएक्शन करता हूँ तो कोई रिएक्शन नहीं होगी, नो रिएक्शन। क्यों? क्योंकि कॉपर कहाँ है, हाइड्रोजन से नीचे है, तो ये लेस रिएक्टिव मेटल है हाइड्रोजन से, इसलिए इसको डिस्प्लेस नहीं कर सकता उसके एसिड से, ठीक है। इस तरीके से हम बोलते हैं। यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, नोट करके आप इसको रखेंगे कि जो dilute acids हैं नॉर्मली वो तो मेटल सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस निकालते हैं, लेकिन एक एसिड है नाइट्रिक एसिड। नाइट्रिक एसिड क्या बोलते हैं, एच एन ओ थ्री, ये हाइड्रोजन गैस नहीं निकालता, ये, ये मेटल के साथ में react करके हाइड्रोजन गैस नहीं निकालता, ये वाटर बना देता है। कैसे? क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। यानी कि मान लीजिए टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने एच एन ओ थ्री लिया हुआ है, नाइट्रिक एसिड लिया हुआ है, और इसमें हमने क्या डाल दिया, इसमें मान लीजिए हमने, अ, सोडियम ले लीजिए, तो मान लीजिए सोडियम ले लिया इसमें, तो सोडियम जब हमने इसमें ले लिया तो क्या करेगा, तो इसके साथ में क्या निकलती है, react करती है, हाइड्रोजन गैस निकलेगी। तो हाइड्रोजन गैस जब निकल रही होती है तो ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो क्या करेगा, उस निकलती हुई हाइड्रोजन गैस को क्या करेगा, ऑक्सीडाइज कर देगा। ऑक्सीडाइज का मतलब ऑक्सीडेशन, मतलब Oxygen जोड़ देना। तो हाइड्रोजन गैस में Oxygen जोड़ दिया तो क्या बनेगा, वाटर बनेगा। तो यानी कि जब ये इसके साथ में नाइट्रिक एसिड जब, अ, मेटल के साथ में react करता है तो वाटर बनता है, ना कि हाइड्रोजन गैस। लेकिन, लेकिन ऐसा एक मेटल ज़रूर है, एक क्या दो ही है, तो ऐसा एक मेटल ज़रूर है जो, अ, वाटर ना बना के हाइड्रोजन गैस ही निकालता है, वो react कर लेता है, उसका नाम है मैग्नीशियम। इसलिए मैंने चेंज किया था। वो मैग्नीशियम क्या करता है, मैग्नीशियम react करता है नाइट्रिक एसिड से, लेकिन very dilute, very dilute nitric acid के साथ में, बहुत ही पतला नाइट्रिक एसिड है उसके साथ में react करके तब ये हाइड्रोजन गैस निकालेगा। ठीक है, तो हम रिएक्शन देखें तो Mg plus very dilute nitric acid H N O three, तो क्या बनेगा, एम जी एन ओ थ्री का whole twice plus hydrogen gas. क्योंकि ये जो बहुत ही कम डाइल्यूट है, वेरी डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड, ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं होता, इसलिए ये इसको हाइड निकलती हुई हाइड्रोजन गैस को ये ऑक्सीडाइज नहीं कर पाता। तो ये थे reaction of metal with dilute acids. इसी के बीच में एक टॉपिक आता है छोटा सा बॉक्स में कि Aqua regia क्या है, क्या है। तो Aqua regia क्या है, ये H C L, concentrated H C L और कंसनट्रेटेड एच एन ओ थ्री, यानी कि बिना पानी मिले हुए ये एच सी एल और एच एन ओ थ्री का मिक्सचर होता है, जिसमें एच सी एल थ्री और एच एन ओ थ्री जो है वन रेशो में के में मिक्स किए जाते हैं। यानी कि अगर मैं कहूँ कि बनाना है तो अगर हम एक M L H N O three लेते हैं तो तीन एम एल हमें एच सी एल लेना पड़ेगा। ठीक है, और ये हाईली कोरोसिव फ्यूमिंग लिक्विड है, यानी कि इसमें एक फ्यूम सी निकलती है, जैसे होता है भाप सी निकलती है, इसको बनाते फ्यूम्स निकलती हैं। और हाईली कोरोसिव है, यानी कि मेटल वेटल जो होते हैं छोटे मोटे उनको डिजोल्व कर देता है, जैसे गोल्ड को, प्लेटिनम को ये डिजोल्व कर देता है आसानी से। तो ये तो ये नॉर्मल Aqua regia. अभी हमें आगे पढ़ना है कि मेटल की रिएक्शन जो सॉल्ट सॉल्यूशन है उनके साथ में कैसे होगी, यानी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पढ़नी है। अभी हमारी मेटल की लास्ट रिएक्शन है जो कि है सॉल्ट सॉल्यूशन के साथ में। तो आपको ध्यान रखना है metal reactivity series है, इसमें ऊपर की तरफ क्या है, रिएक्टिव मेटल है, बीच में मॉडरेट, और नीचे की तरफ क्या है, लेस रिएक्टिव, लो रिएक्टिव वाले Metals दिए गए हैं। तो जब भी कोई सॉल्ट सॉल्यूशन की हम बात कर रहे हैं तो इसमें हम करते हैं कि जब हाई रिएक्टिव मेटल की रिएक्शन लेस रिएक्टिव मेटल के सॉल्यूशन के साथ की जाती है तो वो लेस रिएक्टिव मेटल को उसके सॉल्ट सॉल्यूशन से अलग कर देता है। More reactive metal can displace less reactive metal from its salt solution, उसके सॉल्यूशन से डिस्प्लेस कर देता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं ये कहूँ कि कॉपर सल्फेट है, ठीक है, ये क्या हो गया, मेटल है कॉपर और इसका सॉल्यूशन तो हो गया क्या, सॉल्ट सॉल्यूशन कॉपर सल्फेट का। इसमें क्या करूँ मैं, लोहे की कीलें डाल दूँ, ठीक है, आयरन नेल्स मैंने डाल दी, तो आप देखेंगे तो आयरन कहाँ है, आयरन देखो ऊपर है और कॉपर कहाँ है, नीचे है। इसका मतलब कॉपर लेस रिएक्टिव है आयरन से, तो ये क्या करेगा, ये कॉपर को डिस्प्लेस कर दिएगा, ठीक है, वापस बाहर निकाल दिया और अपना सोल्ट बना लेगा। यानी कि starting में इससे आपको ये पहले चैप्टर में भी रिएक्शन है, तो आपको ध्यान रखना है। यहाँ से क्वेश्चन ऐसे भी दे सकता है कि ब्लू कलर का सॉल्यूशन है और उसमें आयरन नेल डालने पर ब्लू कलर गायब हो जाता है, ठीक है। तो इसमें होता क्या है कि मान लीजिए मेरे पास में टेस्ट ट्यूब के अंदर क्या है, ये कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है ब्लू कलर का, जैसे कैरोसिन होता है उस कलर का होता है। तो उसमें हमने क्या डाल दी, आयरन नेल्स डाल दी हमने, लोहे की कीलें डाल दी हमने, ठीक है। तो क्या होगा, कुछ टाइम बाद ये जो कॉपर है, कॉपर डिस्प्लेस हो जाएगा, यानी कॉपर इस आयरन लोहे की कील के ऊपर जमने लगेगा और सॉल्यूशन धीरे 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 इसका जो ब्लू कलर है वो गायब हो जाएगा। देखो ब्लू कलर किसके कारण था, ब्लू कलर कॉपर सल्फेट के कारण था। अब वो कॉपर सल्फेट का जो ब्लू कलर है वो धीरे धीरे क्या हुआ, खत्म हुआ। ब्लू कलर खत्म हुआ क्यों, क्योंकि कॉपर सल्फेट थोड़ी ना बचा, बन गया क्या, फेरस सल्फेट, और फेरस सल्फेट तो ब्लू कलर का होता नहीं है, तो इसलिए क्या हुआ, इसलिए ब्लू कलर गायब हो जाता है। तो एक तो रिएक्शन ये हुई ऐसे, ऐसे ही आपको घुमाने के लिए एग्जामिनर अलग-अलग टाइप के दे सकता है। जैसे आगे और बात करें तो जैसे Z N S O four की बात करें और इसमें हम जैसे मान लीजिए एफ ई यहाँ पे लगा दिया, तो आप क्या करोगे, F E S O four और प्लस जेड एन। लेकिन आपको ध्यान से देखना है कि जेड एन कहाँ है, ये रहा ऊपर है, जबकि एफ ई नीचे है। इसका मतलब यहाँ पर आयरन जिंक सल्फेट से जिंक को डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा, तो आप लिख के आओगे क्या, नो रिएक्शन, रिएक्शन नहीं होगी। और अगर ये आ जाए कि C U S O four plus Z N, तो आप देखोगे कि सी यू एस कॉपर कहाँ है, नीचे, जेड एन क्या है, ऊपर है, तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा Z N S O four और सी you copper क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। इस तरीके से आपसे डिस्प्लेसमेंट के क्वेश्चंस आ सकते हैं। इन ऐसी रिएक्शन को डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोलते हैं। तो metal reactivity series आपको याद करनी होगी इसके लिए। तो इसमें जो भी ऊपर आएगा मेटल वो हाई रिएक्टिव होगा और नीचे की तरफ वो लेस रिएक्टिव होगा। तो high reactive metal less reactive metal को डिस्प्लेस करेगा उसके सॉल्यूशन से। तो ये था क्या, reaction of metal with salt solution. तो ये पूरे Metals की जितनी भी केमिकल रिएक्शन थी वो हमने की। कोई भी अगर डाउट हो तो आप कमेंट करें, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। और आगे हम देखते हैं अभी कि जो Non-Metals हैं तो नॉन मेटल की केमिकल रिएक्शन कौन-कौन सी है। तो आते हैं Non-Metals पे, केमिकल प्रॉपर्टी देखते हैं उसकी। तो सबसे पहले हम देखेंगे नॉन मेटल की रिएक्शन Oxygen के साथ में। जैसे वहाँ पर हमने करा था कि मेटल की रिएक्शन, अ, जो है Oxygen के साथ में मेटल ऑक्साइड बनी थी, यहाँ पर क्या बनेगी भाई, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड बनेगी। अब जैसे नो जो, जो कि मेटल ऑक्साइड थी वो नेचर में बेसिक थी, पानी में घोलें तो क्या था, एल्कली बेस बनाती थी। यहाँ पर नॉन मेटल ऑक्साइड कैसी होती है, या तो न्यूट्रल होती है या एसिडिक होती है, बेसिक नहीं होती। वैसे आपने पढ़ा होगा कि एसिडिक होती है तो न्यूट्रल में आपको बता दूं कि हाइड्रोजन कैसा है, हाइड्रोजन एक नॉन मेटल है, ठीक है, और जब इससे Oxygen ऐड होती है तो क्या बनता है, वाटर बनता है। और वाटर कैसा होता है, वाटर तो न्यूट्रल है और Oxygen आ रहा तो ऑक्साइड है, तो न्यूट्रल ऑक्साइड कौन सी है, वाटर है। तो Non-Metals न्यूट्रल ऑक्साइड भी बनाते हैं और एग्जाम्पल है हाइड्रोजन जो कि वाटर बनाता है। एसिडिक ऑक्साइड के अंदर बात करते हैं तो एग्जाम्पल हमने कार्बन और सल्फर ले लिया। जब कार्बन के साथ में जब हम Oxygen की रिएक्शन होती है तो क्या CO2 बनता है, और जब सल्फर की रिएक्शन Oxygen के साथ में होती है, क्योंकि दोनों ही नॉन मेटल हैं तो SO2 बनता है। अब ये क्या है, एसिडिक ऑक्साइड है। कार्बन डाइऑक्साइड भी एसिडिक ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड भी एसिडिक ऑक्साइड है। कैसे है कि जब इनको पानी में डिसॉल्व करते हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड को पानी में डिसॉल्व किया तो कार्बोनिक एसिड बना, एसिड है, एसिडिक हो गया H two C O three. ऐसे ही जब एस ओ टू को पानी में डिसॉल्व किया तो क्या हुआ, H two S O three sulphurous acid बना। कैसे पता लगा कि जब इसमें हमने red litmus, blue litmus paper डाला, ब्लू लिटमस पेपर हमने डाला तो कैसा हो गया वो, वो रेड हो गया। तो ये काम कौन करता है, ब्लू को रेड एसिड करता है और एस, रेड को ब्लू बेस करता है। तो इसलिए हम बोलते हैं कि नॉन मेटल जब Oxygen के साथ में react करते हैं तो न्यूट्रल जैसे वाटर और एसिडिक ऑक्साइड बनाते हैं। तो यहाँ तक आपके जो नॉन मेटल की केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी ख़त्म होती हैं। तो मेटल नॉन मेटल की कंप्लीट केमिकल प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे ख़त्म होती हैं। अगला टॉपिक हमारा आता है how do metals and non metals react, कि मेटल और नॉन मेटल कैसे react करते हैं। तो starting में हमने बताया था आपको कि जो मेटल हैं वो ऐसे एलिमेंट हैं जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं। जब डोनेट करेंगे तो उनके ऊपर, खुद के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, और नॉन मेटल ऐसे एलिमेंट हैं जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं, इसलिए उनके ऊपर निगेटिव चार्ज आ जाता है। तो ये हम देखेंगे कि क्यों उसके ऊपर निगेटिव और क्यों मेटल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आया। तो वही चीज़ हमने लिखा है, आप अपनी नोटबुक में नोट कर सकते हैं इन चीज़ों को कि metals have the tendency to lose electron and forms positive ion. Cation बोलते हैं पॉजिटिव को। नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन प्राप्त करने के लिए वो भी बताएंगे अभी आपको डिटेल में पूरा। Non metals के पास में क्या है, इलेक्ट्रॉन को गेन करने की कैपेसिटी टेंडेंसी होती है, इसलिए वो निगेटिव आयन बनाते हैं, एनायन बनाते हैं। देखिए नोबल गैस क्या है कि आपने पढ़ा होगा कि शेल होते हैं के एल एम एन, ठीक है, ऐसे। तो आपने पढ़ा होगा कि भाई देखो पहले शेल में कितने, दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में आठ, तीसरे में एटीन और चौथे में थर्टी टू इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा नहीं आ सकते, ठीक है। तो जैसे आपने पढ़ा ना टू एन स्क्वायर का फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, तो पहला शेल है तो ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा है। तो हम बोले कि पहला, तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एन की वैल्यू आ जाएगी वन पहले की, तो स्क्वायर करेंगे दो, तो यानी कि के में दो से ज़्यादा नहीं आ सकते हैं। और अगर हम बोलेंगे टू एन स्क्वायर इसके लिए दो, तो एन की वैल्यू दो आ जाएगी, तो क्या हो जाएगा दो ऐसे दो का स्क्वायर, तो कितना आ जाएंगे एट। इसी तरीके से आप एन की वैल्यू तीन रखें, एन की वैल्यू चार रखें, तो एटीन और थर्टी टू आ जाएंगे। तो यानी कि इतने इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा शेल में नहीं रहते, पहले में दो से ज़्यादा नहीं हो सकते, और दूसरे में एट से ज़्यादा, तीसरे में एटीन और चौथे में थर्टी टू से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स नहीं आ सकते, ठीक है। तो नोबल गैस के लिए कॉन्फ़िगरेशन प्राप्त करने के लिए जिससे कि वो स्टेबल हो जाए, तो हम देखते हैं एग्जाम्पल इनको कैसे Metals react करते हैं नॉन मेटल के साथ में। जैसे एक तरफ मैंने सोडियम ले लिया, सोडियम क्या है, मेटल है, और एक तरफ हम ले लेते हैं क्लोरीन जो कि है नॉन मेटल, ठीक है। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है इलेवन और इसका कितना होता है सेवनटीन। इसको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो पहले में दो से ज़्यादा नहीं रह सकते, दूसरे में इलेक्ट्रॉन आठ से ज़्यादा नहीं रह सकते, दो और आठ कितने दस हो गए, बचा कितना एक, तो तीसरे में एक आया, ठीक है। यानी कि इसका जो तीसरा शेल है वो पूरा कंप्लीट नहीं हुआ, उसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, या तो आठ बनाए पूरा ठीक है, या 18 बनाए। 8 बनाने के लिए उसको 7 इलेक्ट्रॉन चाहिए, 7, ठीक है। और इधर की साइड देखते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2 8 10, बचे कितने, 7। अब इसको 8 बनाने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए और इसको 7 इलेक्ट्रॉन चाहिए। अब ऐसा तो नहीं है कि ये क्या करे, आखिरी आउटर मोस्ट सेल है, ये 7 खींच ले इसको। भाई 7 को खींचना बहुत ही मुश्किल है, जबकि एक को खींचना काफ़ी आसान है। अब आपने ये भी देखा है कि ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो 11 इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके अंदर, तो आपको पता है कि जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं एटम के न्यूक्लियस में उतने ही क्या होते हैं, प्रोटॉन भी होते हैं। प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन पे निगेटिव चार्ज होता है। तो यानी कि सोडियम के न्यूक्लियस के अंदर 11 प्रोटॉन यानी 11 पॉजिटिव चार्ज और 11 ही क्या होते हैं, निगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो अब यहाँ से क्या होते हैं कि ये जो एक इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट सेल का, ये इसके पास में चला गया। जब इसके पास में चला गया तो एक निगेटिव चार्ज जा रहा है, एक निगेटिव चार्ज जा रहा है, तो पॉजिटिव देखो 11 इलेक्ट्रॉन थे, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास चला गया, यानी एक निगेटिव चार्ज इसके पास चला गया, लेकिन पॉजिटिव चार्ज तो सेम रहे 11 के 11, यानी कि इसके पास 11 प्रोटॉन है और इलेक्ट्रॉन कितने बचे अब इसके पास, 10। तो ओवरऑल 10 से 10 अगर कैंसिल भी करते हो तो एक पॉजिटिव एक्स्ट्रा बचेगा, इसलिए सोडियम के ऊपर कैसा आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और इधर की बात करते हैं तो इसके, इसमें क्या है, इसके क्लोरीन के न्यूक्लियस में 17 तो क्या है, निगेटिव चार्ज है, और 17 ही क्या है, पॉजिटिव है। यानी कि हम बोल सकते हैं कि 17 इलेक्ट्रॉन है और 17 ही इसके पास में प्रोटॉन है। तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ गया, तो 18 तो क्या हो गए इलेक्ट्रॉन, और 17 क्या रहे प्रोटॉन। इसका मतलब एक इसके पास में क्या आ गया, एक निगेटिव चार्ज एक्स्ट्रा आ गया, तो इसलिए हमने इसको निगेटिव कहा। तो ये पॉजिटिव है तो पॉजिटिव क्या बना, सोडियम आयन है तो ये कैटायन है, और ये निगेटिव बना तो ये एनायन है। देखो लिखा हुआ है एनायन कैटायन। तो इस तरीके से हम बोलते हैं कि के, अ, मेटल और नॉन मेटल आपस में react करते हैं। तो ये इसको इलेक्ट्रॉन देगा और ये लेगा। तो आपको एग्जाम में करना कैसे है, तो आप लिखोगे भाई सोडियम आखिरी आउटर मोस्ट सेल में कितना है, एक इलेक्ट्रॉन है, और जो क्लोरीन है इसके आउटर मोस्ट में 7 है, तो 1 2 3 4 5 6 7। तो आप इसको ऐसे एरो बनाओगे, एक इसके पास चला गया, जब इसके पास चला गया तो इस पर तो पॉजिटिव आ गया, और इस पर कैसा आ गया, एक निगेटिव चार्ज हो गया, तो इसका ऑक्टेट पूरा हो गया। 8 हो जाएंगे तो ऑक्टेट पूरा हो गया इसका, तो निगेटिव आ गया। इसका भी ऑक्टेट पूरा हो गया क्योंकि यहाँ से एक हट जाएगा तो इसका 8, देखो सेकंड में कितने 8 रहने चाहिए, तो ये 8 पूरा है और इसका भी ऑक्टेट, दोनों के ऑक्टेट पूरे हो गए, ठीक है। इसलिए बोलते हैं कि जो आयंस हैं, आयंस रिएक्टिव नहीं होंगे, नॉर्मल मेटल रिएक्टिव है, क्योंकि इनका तो ऑक्टेट पूरा हो गया, तो ये क्यों रिएक्शन करेंगे अब। तो ये क्या था, ये इस तरीके से क्या है, मेटल और नॉन मेटल आपस में react करते हैं। तो क्या बन गया, सोडियम क्लोराइड बन गया, जो नमक होता है। तो नमक हमारे पास में, हमारी बॉडी में कैसे है, आयंस की फॉर्म में होता है, ठीक है। अभी देखिए कि आपसे पूछ लेगा और कैसे बन सकते हैं, तो आप जो है एक एग्जाम्पल और दे सकते हैं।
एक तो हमने क्या बनाया, एक तो बनाया NaCl बनाया, दोनों क्या है, आयंस हैं, इसलिए क्या है ये एक Ionic कंपाउंड है। NaCl सोडियम क्लोराइड क्या है, एक Ionic कंपाउंड है। ऐसे ही हम देख सकते हैं किसकी formation, formation of magnesium chloride. Magnesium chloride का फॉर्मेशन देखते हैं तो Mg, Mg कितना एटॉमिक नंबर होता है, मैग्नीशियम क्लोराइड मतलब MgCl2। तो एक तो Mg है कितना एटॉमिक नंबर 12, और Cl का कितना होता है, अभी देखा था 17। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2 8 और बचा कितना 2। ऐसे इसमें देखोगे तो क्या 2 8 7 और Cl2 दो है तो दो बार में लिख लेता हूं इसको, कितना लिखा 2 8 7। तो हमने बनाया यहाँ पर Mg, Mg के लास्ट में कितना है, सिर्फ आखिरी आउटर मोस्ट लेंगे, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन आखिरी में और एक Cl ये रहा, Cl2 दो है ना, Cl दो है तो एक Cl ये रहा, इसके आउटर मोस्ट में 7 है, 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7। एक इलेक्ट्रॉन इसने इसको दिया और एक इसको दिया। देखो एक इलेक्ट्रॉन इसके पास गया तो कितने हो गए 8, और इसके पास गया तो कितने हो गए, इसके भी 8 हो गए, और इसके दो ये खत्म हो गए, यानी कि नई जो कॉन्फ़िगरेशन वो कितनी बचेगी, Mg पे 2 8 और Cl पे कितनी बचेगी 2 8 8, और दूसरे Cl पे भी कितनी आ जाएगी 2 8 8। तो यानी कि नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन ऑक्टेट पूरे हो गए सबके, ठीक है। तो ये हो गया, इसलिए इसने कितने दो इलेक्ट्रॉन दिए हैं तो इसके पास में कितने प्लस टू चार्ज, क्योंकि 12 इसके पास में क्या थे, 12 इसके पास में न्यू इलेक्ट्रॉन थे। अब दो इलेक्ट्रॉन चले गए लेकिन जो प्रोटॉन है वो तो 12 के 12 ही बचे, तो इसलिए क्या हुआ दो पॉजिटिव चार्ज आ गए, नेट पॉजिटिव चार्ज, और Cl कितने हैं दो हैं, तो ये Cl2 दो है ना, तो MgCl2, ठीक है। तो यानी कि अलग अलग लिखे तो क्या निगेटिव और निगेटिव, तो ओवरऑल क्या बन जाएगा MgCl2 बन जाता है। इस तरीके से क्या होते हैं मेटल और नॉन मेटल आपस में react करते हैं। तो ये भी क्या है, इस पे पॉजिटिव चार्ज है, इस पे निगेटिव है, तो ये भी कैसा है Ionic कंपाउंड है, Ionic कंपाउंड है क्योंकि Mg पॉजिटिव है कैटायन और Cl कैसा है निगेटिव एनायन, तो Ionic कंपाउंड है। तो बार बार क्या है Ionic कंपाउंड। तो अगला टॉपिक हमारा क्या बैठता है Ionic कंपाउंड और उसकी प्रॉपर्टी। तो Ionic कंपाउंड की प्रॉपर्टी या फिर बोल सकते हैं इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड की प्रॉपर्टी। तो फिजिकल नेचर देखने में कैसे होते हैं, तो सॉलिड होते हैं, हार्ड होते हैं। जैसे नमक की आप बात करें सोडियम क्लोराइड, जो नॉर्मली खाने में लेते हैं तो क्या होता है, हार्ड होता है, क्योंकि पॉजिटिव और निगेटिव से सोडियम क्लोराइड क्या था, नमक NaCl, तो एक पे पॉजिटिव एक पे निगेटिव था, तो निगेटिव और पॉजिटिव चार्ज जो है आपस में क्या करेंगे, बहुत ही ज़्यादा आपस में क्या है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है, इसलिए क्या होंगे, बहुत ही ज़्यादा पास पास होंगे, हार्ड होंगे, ठीक है। और नमक की अगर आपने कोई नमक का जैसे वो होता है ना पूरा पत्थर टाइप होता है जब पूरा, तो उस पर हथौड़ा मारते हैं तो क्या होता है, टूट जाता है टुकड़ों में, तो इसलिए क्या बोलते हैं, जनरली ब्रिटल होते हैं। मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट कैसा होता है उनका, हाई होता है। क्यों? क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा हाई है उनके बीच में, पॉजिटिव और निगेटिव आयन के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा है, इसलिए उसको तोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा हीट की ज़रूरत पड़ेगी। तो जब वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन टूटेगा तब जाके वो मेल्ट करेंगे, ठीक है, और मेल्ट के बाद में बॉयल होंगे, तो इसलिए बोलते हैं मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट उनका हाई होता है। और सॉल्युबिलिटी की बात करते हो, नमक आपने देखा हो, नमक पानी में घुल जाता है, तो इसलिए बोलते हैं वाटर में सॉल्युबल है और केरोसिन पेट्रोल वगैरह में नहीं घुलता है। कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, नॉर्मल सूखे में अगर आप नमक का पाउडर लिया, सूखे में अगर आप इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेंगे तो नहीं करेगी, या तो मोल्टन स्टेट पिघला हुआ हो या फिर पानी में डाल के सॉल्यूशन तैयार करो तब उसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करो तो बहुत तेज़ी से होता है। तो इसलिए बोलते हैं कि solution of ionic compound conduct electricity, तेज़ी से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है उसमें। तो ये थे प्रॉपर्टीज़ ऑफ आयनिक कंपाउंड। एक तरह से आधा चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो चुका, आधे से ज़्यादा कंप्लीट हो चुका है, और इसी का सेकंड पार्ट आता है तो वो है occurrence of metal, किस तरीके से मेटल मिलता है हमारे नेचर में और उसको कैसे हम निकाल सकते हैं। तो अर्थ में जो मतलब अर्थ पर जो मेटल मिलता है उसकी दो सोर्स हैं, दो स्रोत है जहाँ से मिलता है। एक तो अर्थ क्रस्ट हमारा जैसे मिट्टी में हम खुदाई करते हैं तो वहाँ से मिलता है हमें। दूसरा है सी वाटर, जैसे सॉल्युबल सॉल्ट की फॉर्म में, जैसे नमक है, N A C L, M G C L two और बाकी के सॉल्ट हैं, तो वहाँ से मिल सकता है। बाकी हमारे जो मेन सोर्स जो हम निकालते हैं वो क्या, वो हमारी अर्थ क्रस्ट, अर्थ से निकालते हैं। तो elements that occur naturally in earth crust are known as minerals. भाई नेचुरली प्राकृतिक रूप से हमारे भाई अर्थ के अलग-अलग कोनों में, पहाड़ों में, ठीक है, अलग-अलग जगहों पर हमें क्या मिलती है, हमें कोई मिनरल अच्छे खासा मिल जाता है वहाँ से। तो ठीक है, तो कोई एलिमेंट जो अर्थ में नेचुरली मिल रहा है तो उसको क्या बोलते हैं, मिनरल बोलते हैं। और अर्थ के किसी किसी एरिया में ये मिनरल बहुत ही ज़्यादा हाई परसेंटेज में पाए जाते हैं। जैसे कहीं पर लोहा बहुत ज़्यादा है मिट्टी के अंदर, कहीं पर एल्यूमिनियम ज़्यादा है, कहीं पे कॉपर, कहीं पे टंगस्टन, ठीक है, तो अलग-अलग चीज़ें क्या हैं, ज़्यादा हैं। तो कुछ प्लेसेस पर ये minerals बहुत ही ज़्यादा हाई परसेंटेज में पाई जाती है। उस एरिया को, उस जगह, मान लीजिए एक पहाड़ है उसमें टंगस्टन पाया जा रहा है बहुत ज़्यादा अमाउंट में, तो उस पहाड़ को क्या बोलेंगे, उस टंगस्टन का ओर कहा जाएगा। ओर मतलब अयस्क। तो वहाँ पर हाई परसेंटेज में क्या पाए जा रहे हैं, ores, वो मतलब कि minerals पाए जा रहे हैं, उस एरिया को क्या बोलेंगे, और बोलेंगे। यानी कि वहाँ पे खाली जैसे मैंने कहा कि पहाड़ है वो टंगस्टन है उसके अंदर या आयरन है, तो खाली आयरन नहीं है, साथ में मिट्टी, पत्थर, रेत वगैरह और भी हैं। तो इनको हम क्या करते हैं, खुदाई में निकालते हैं अर्थ से। जब अर्थ से निकालते हैं उसमें मेटल है, साथ में इम्प्योरिटीज़ हैं, सोयल है, सैंड है, तो मेटल को निकालना है, ठीक है। तो ये इम्प्योरिटीज़ है, इम्प्योरिटीज़ को क्या बोलते हैं हम, gangue बोलते हैं। तो आप gangue की डेफिनेशन पूछे तो आप बोलोगे, क्या बोलोगे कि मेटल के साथ में इम्प्योरिटीज़ पाई जाती हैं जो ores के अंदर होती हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, gangue बोलते हैं। और मेटल शुद्ध प्योर फॉर्म में मिलने के लिए, प्राप्त करने के लिए इस gangue को हमें निकालना पड़ता है। तो कैसे निकालते हैं, कैसे उसके जो इम्प्योरिटीज़ हैं उसको अलग करेंगे, वही हमारा टॉपिक आता है occurrence of metal के बाद में Extraction of metal. तो Extraction of metal, कैसे हम ओर से Metals को निकालें। ओर मतलब जहाँ पर मेटल बहुत ज़्यादा हाई परसेंटेज में पाया जाता है, ठीक है। तो ओर जिसके साथ में इम्प्योरिटीज़ भी हैं, मेटल के साथ में इम्प्योरिटीज़ भी हैं, अलग-अलग ओर होते हैं, जैसे कॉपर का ओर है, मरकरी का ओर है, टंगस्टन का ओर है, आयरन के ओर हैं, अलग-अलग हैं। ओर मतलब हिंदी में बोलते हैं अयस्क। तो हमें पता है कि हमारे पास तीन टाइप के Metals होते हैं, एक तो हाई रिएक्टिविटी वाले मेटल, एक मॉडरेट वाले और एक लो रिएक्टिविटी वाले। तो अलग-अलग को निकालने के तरीके अलग-अलग होते हैं क्योंकि उनकी रिएक्टिविटी अलग-अलग है। जैसे हम बोलते हैं कि Metals ऑफ हाई रिएक्टिविटी, इसमें ये मेटल आते हैं sodium, potassium, magnesium, aluminium. Metals of medium reactivity ये हैं और लो रिएक्टिविटी वाले ये हैं। तो जब हाई रिएक्टिविटी वाले हैं तो ये किसी ना किसी दूसरे एलिमेंट के साथ में क्या करेंगे, रिएक्शन करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है तो फ्री स्टेट में तो मिलने से रहे, तो ये क्या करेंगे, दूसरे किसी एलिमेंट के साथ में मिलके कंपाउंड बना के रहेंगे, फ्री स्टेट में कभी नहीं मिलेंगे। So reactive that they never found in nature as free state, नहीं मिल सकते क्योंकि बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है। रिएक्टिव तो किसी ना किसी के साथ रिएक्शन कर ही लेंगे। और मीडियम रिएक्टिविटी वाले क्या हैं, ये अर्थ में Oxygen के साथ में react करके ऑक्साइड की फॉर्म में, ठीक है, जैसे होता है ना एल्यूमिनियम ऑक्साइड, तो कोटिंग बन जाती है वो Oxygen के ऊपर, तो ऑक्साइड की फॉर्म में या सल्फाइड की फॉर्म में, ठीक है, सल्फाइड मतलब सल्फर की लेयर जम जाती है, और कार्बोनेट की ओर में के फॉर्म में मिल सकते हैं। देखो ऑक्साइड अगर और है तो उससे मेटल निकालना काफ़ी आसान है क्योंकि Oxygen है उसके साथ में, तो रिडक्शन कर देंगे, रिडक्शन मतलब Oxygen निकाल लेंगे उससे, तो प्योर मेटल बचेगा हमारे पास।
तो इससे निकालना काफ़ी आसान है कंपेयर टू सल्फाइड और कार्बोनेट। कार्बोनेट और सल्फाइड वाले ओर से इतना आसान नहीं निकालना है जितना कि ऑक्साइड से काफ़ी आसान है, वो भी पढ़ेंगे कैसे कैसे निकालते हैं। और रहे लो रिएक्टिविटी वाले तो लीस्ट रिएक्टिव होते हैं और जनरली नेचर में फ्री स्टेट में मिलते हैं, लेकिन सिल्वर और कॉपर, चांदी और तांबे को छोड़ के ये जो है, ये कॉपर और सिल्वर है, ये नेचर में बाउंड स्टेट में भी मिलते हैं। या तो ये सल्फाइड और की फॉर्म में, यानी कि सल्फाइड के साथ में मिक्स होके मिलेंगे, या फिर ये ऑक्साइड की फॉर्म में मिलेंगे। तो हमें इतना तो क्लियर हो गया यहाँ से कि यहाँ पर हमें अगर ऑक्स, सबसे पहले ये वाली बात है कि सल्फाइड और है या कार्बोनेट और है, सबसे पहले हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा उसको ऑक्साइड में। तो ऑक्साइड में कन्वर्ट करेंगे तो रिडक्शन कर देंगे तो क्या हो जाएगा, हमें प्योर मेटल मिल जाएगा। और ये लीस्ट रिएक्टिव वाले कैसे हैं, सल्फाइड हैं, तो सल्फाइड से इसको भी ऑक्साइड में करेंगे और ऑक्साइड से मेटल मिल जाएगा। तो देखिए कैसे कैसे करते हैं। तो जैसा कि हमने देखा था कि और जो कि तीन टाइप की रिएक्टिविटी वाले हैं, एक तो हाई रिएक्टिविटी वाले, लो मीडियम रिएक्टिविटी वाले और लो रिएक्टिविटी वाले। तो जो हाई रिएक्टिविटी वाले हैं उनको अगर गर्म करके या किसी और तरीके से निकालते हैं तो हाई रिएक्टिव हैं तो आ, दिक्कत हो सकती है, ठीक, क्योंकि रिएक्शन बहुत तेज़ी से करेंगे। तो उसको क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं। ये डिटेल में पढ़ेंगे, ये तो एक तरह से फ्लो चार्ट है, अभी डिटेल में पढ़ेंगे हम एक एक करके। सोडियम का एग्जाम्पल आएगा यहाँ पर। तो इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ, यानी कि एक इलेक्ट्रिसिटी वाला चैम्बर होगा, उसमें कैथोड एनोड लगे हुए होंगे, तो उसमें पॉजिटिव जो है कैथोड पे और निगेटिव जो है एनोड की तरफ जो है अट्रैक्ट करते हैं, वो पढ़ा जाएगा इसमें, क्योंकि गर्म करेंगे तो वो पहले से ही रिएक्टिव है तो वो तो आग पकड़ लेगा। Metals ऑफ मीडियम रिएक्टिविटी, तो मीडियम रिएक्टिविटी वाले हमने देखे कि नेचर में या तो कार्बोनेट और की फॉर्म में मिलेंगे, यानी कार्बोनेट साथ में होगा उनके, कार्बोनेट बोल रहे तो सी ओ थ्री, सी ओ थ्री, ठीक है, सी ओ थ्री के ऊपर माइनस टू आप बोलते हो कार्बोनेट। और सल्फाइड, सल्फाइड क्या होता है, एस के ऊपर माइनस टू, तो या तो वो कार्बोनेट की फॉर्म में मिलेगा या फिर सल्फाइड और की फॉर्म में मिलेगा। अगर कार्बोनेट की फॉर्म में मिलेगा तो पहले से ही उसके पास में कुछ अमाउंट में Oxygen है, कुछ अमाउंट में Oxygen है उसके पास, तो उसको क्या करते हैं, Calcination करेंगे। Calcination मतलब बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे उसको गर्म किया जाएगा, स्ट्रॉन्ग हीटिंग होगी, लेकिन एयर उसको कम दी जाएगी या नहीं दी जाएगी, लिमिटेड एयर में। तो स्ट्रॉन्ग हीटिंग और लिमिटेड एयर जब बोलते हैं तो Calcination होगा। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कार्बोनेट और को सी से कार्बोनेट और सी से Calcination. एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कार्बोनेट और होगा तो उसके लिए किस मेथड से हम उसको अलग करते हैं, तो Calcination करेंगे। सल्फाइड और होगा तो Roasting करेंगे। देखो यहाँ पर कार्बोनेट और Oxygen है तो इसको लिमिटेड एयर दी, यानी Oxygen नहीं के बराबर दी।
और सल्फाइड और वाला होगा तो उसको क्या, सल्फाइड मतलब ऐसे इसमें Oxygen नहीं है तो इस क्या करेंगे, Roasting. Roasting का मतलब क्या होता है, स्ट्रॉन्ग हीटिंग और एक्सेस एयर। एयर बहुत ज़्यादा दी जाएगी क्योंकि उसके पास में Oxygen है ही नहीं, क्योंकि हमें करना क्या है, ओवरऑल हमें उसके ऑक्साइड बनाना है, क्योंकि वो जो कार्बोनेट है और इधर सल्फाइड है उसको हटे, वो हटे और Oxygen उसकी जगह पे आए। तो यहाँ पर Calcination और Roasting अलग से पूछ सकते हैं। तो Calcination क्या है कि heating of ore, carbonate ore, ठीक है, स्ट्रॉन्ग हीटिंग करेंगे और साथ में लिमिटेड एयर, और इसको क्या होगा, हीटिंग ऑफ, अ, सल्फाइड और, ठीक है, एक्सेस में मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग हीटिंग की जाएगी और एयर क्या होगी, एक्सेस में एयर इसको दी जाएगी बहुत ज़्यादा में। तो आपको याद रख, हमेशा याद रखें, कार्बोनेट और Calcination और सल्फाइड और Roasting, दोनों करने के बाद में हमें ऑक्साइड मिल जाएगा मेटल का। ऑक्साइड मतलब Oxygen है उसके पास में, क्या करेंगे, रिडक्शन करेंगे। रिडक्शन करेंगे तो क्या हो जाएगा, जो Oxygen है अलग हो जाएगी, तो हमें क्या मिल जाएगा, मेटल मिलेगा, लेकिन वो इम्प्योर होगा, उसमें कुछ और इम्प्योरिटीज़ भी होंगी, तो उसको प्यूरिफाई किया जाएगा और प्योर मेटल हमें मिल जाएगा। ऐसे ही देखते हैं कि लो रिएक्टिविटी वाले हैं तो सल्फाइड और है, सल्फाइड और का क्या करते हैं, Roasting करते हैं, तो सेम Roasting होगी, ठीक है, यानी कि strong heating in excess air roasting कहलाएगी, मेटल मिल जाएगा, उसको प्योर करेंगे, ठीक है, इस तरीके से करते हैं। तो अब क्या है, एग्जाम्पल लेके चलते हैं। पहले लो रिएक्टिविटी वाला एग्जाम्पल लेंगे, मीडियम वाला ले लेंगे एक, और एक फिर हाई रिएक्टिविटी वाला। आपके एनसीईआरटी में एक अलग से इस तरह से एक वो दिया है, डायग्राम दिया है, इस तरह से फ्लो चार्ट दिया हुआ है कि जिसमें आपको ये ऊपर वाले हाई रिएक्टिविटी वाले, बीच वाले ये दे रखे हैं मॉडरेट, और नीचे वाले दे रखे हैं लो रिएक्टिविटी वाले। तो इनको हम करते हुए चलेंगे। तो पहले देखते हैं लो रिएक्टिविटी वालों का एक्सट्रैक्शन, फिर मीडियम और फिर हाई रिएक्टिविटी वालों का extraction. Extraction of metals of low reactivity. तो लो एक्टिविटी वाले Metals जो है अर्थ पर जो है फ्री स्टेट में जनरली मिलते हैं, लेकिन कुछ सल्फाइड की फॉर्म में भी मिलते हैं। जैसे यहाँ बोला सिनेबार, सिनेबार किसका और है, मरकरी का और है, जो एच जी एस की फॉर्म में मिलता है, ठीक है। तो आपको याद रखना सिनेबार किसका और है, मरकरी का और है। तो मरकरी का और है और साथ में क्या है, सल्फाइड की फॉर्म में पाया जा रहा है। तो सल्फाइड की फॉर्म में जो भी और पाया जाएगा उसकी क्या करते हैं, Roasting करते हैं। तो Roasting का मतलब क्या है कि एक्सेस हीटिंग होगी, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हीटिंग होगी और एक्सेस एयर, ज़्यादा एयर की प्रेजेंस में होगी। तो यहाँ पर क्या किया, एच जी एस है, सिनेबार है, Oxygen की प्रेजेंस में गर्म कर रहे हैं तो क्या बना, ये मरकरी ऑक्साइड बना, मर्क्यूरिक ऑक्साइड, ऑक्साइड की फॉर्म में होता है, क्योंकि जब भी Roasting करते हैं या Calcination करते हैं तो कार्बोनेट और सल्फाइड और जो भी होता है वो ऑक्साइड की फॉर्म में पहले कन्वर्ट किए जाते हैं, फिर उसको रिडक्शन करते हैं उसका।
तो यहाँ पर ये बना और साथ में एस ओ टू निकली। तो यहाँ पर आप इसको क्या करें, इसको बैलेंस करें तो आपको एक्सेस में जो है Oxygen आ जाएगी यहाँ पर। तो जैसे कितने Oxygen है यहाँ पे, दो और एक तीन, इधर कितने हैं दो, तो इधर तीन है और इधर दो हैं, तो क्या करेंगे बैलेंस, तीन और दो का एलसीएम छः, तो उसको छः करना है तो थ्री आएगा यहाँ पर, कितने हो गए छः, इधर कितने हैं दो और एक तीन, तो यहाँ पर दो लगाएं तो क्या हो जाएगा चार, दो और दो चार हो गए, और इधर भी दो लगा दे तो कितना हो जाएगा ये Oxygen दो से दो मल्टीप्लाई गई चार और दो छः, इधर भी छः हो गए। मरकरी दो हो गए यहाँ पे, तो यहाँ पर भी आप दो लगाओगे। सल्फर दो है, सल्फर दो है, तो ये हो गया देखो थ्री ओ टू आ गया। इसका मतलब क्या है, स्ट्रॉन्ग हीटिंग और, और एक्सेस एयर है। जब हम Calcination करेंगे तो वहाँ पर ये O two, three O two वगैरह नहीं आएगा, इसका मतलब लिमिटेड एयर है, नहीं है। अब ये जो ऑक्साइड हमें मिल गया तो ऑक्साइड को क्या करेंगे, जनरली नॉर्मल गर्म करेंगे जिससे Oxygen अलग हो गया। Oxygen जब अलग हो गया तो Oxygen अलग होने की प्रोसेस क्या कहलाएगी, रिडक्शन कहलाएगी। तो रिडक्शन कर दिया हमने, ऑक्साइड को रिड्यूस किया तो हमें मेटल मिल गया। ऐसे ही कॉपर का एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि कॉपर जो है एग्जाम में सी यू टू एस की फॉर्म में पाया जाता है इसका, और अब सी यू टू एस है तो इसको क्या करेंगे भाई, एस ए सल्फाइड है तो इसकी भी क्या करेंगे, Roasting करेंगे। तो Roasting की जाएगी, Roasting मतलब strong heating in excess of air, तो क्या बनेगा, ऑक्साइड बन गया और एस ओ टू बाहर निकल गई। जो सल्फाइड है वो कैसे एस ओ टू की फॉर्म में बाहर निकल गई। इधर इधर कितने हैं दो और एक तीन Oxygen, इधर कितने हैं दो हैं, तो इसको छः बना लिया और इधर भी क्या सेम वैसे ही जैसे ऊपर किया था हो गया। और एस की कॉपर कितने हैं चार और इधर कितने हैं दो, तो ये लो दो आ गया, ठीक है। तो एक्सेस एयर आ गई तो Roasting बोल लेंगे इस प्रोसेस को। अब यहाँ से ये आ गया, इसको क्या किया यहाँ पर रखा और साथ में और क्या डाला हमने, और कोप सी यू टू एस डाल दिया और साथ में, तो ये क्या करेगा, इसको रिड्यूस करेगा। गर्म किया तो क्या हुआ, ये जो कॉपर है ये क्या आ गया, ये अलग आ गया और एस ओ टू हमारा अलग बाहर निकल गया, तो ये आ गया, रिडक्शन हो गया इसका, कॉपर ऑक्साइड का रिडक्शन हो गया यहाँ पर। तो इस तरीके से क्या है, हमें लो रिएक्टिविटी वाले जो Metals हैं वो प्राप्त हो जाते हैं। अभी देखते हैं मेटल जो मॉडरेट रिएक्टिविटी वाले हैं वो उनका कैसे किया जा सकता है रिडक्शन। तो वहाँ पर ऑक्साइड की फॉर्म में बनाएंगे और कार्बन का यूज़ होता है रिडक्शन के लिए। तो अभी हमें देखना है extraction of metal of middle activity.
जो मिडिल मॉडरेट एक्टिविटी वाले जो Metals हैं उनका एक्सट्रैक्शन हम कैसे कर सकते हैं। तो मिडिल एक्टिविटी में जनरली हम देखते हैं आयरन, जिंक, पीबी और भी हैं, मेनली ये हैं। तो यहाँ पर हम मेनली फोकस अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग, जैसे एनसीईआरटी में जिंक मेटल की बात की है तो उसी के अकॉर्डिंग हम चलेंगे, जिससे कि आपके एग्जाम में भी सीधा सीधा क्वेश्चन वहीं से बनते हैं, उससे बाहर जाते भी नहीं हैं। तो देखिए ये मेटल जो होते हैं मिडिल एक्टिविटी के जो मेटल, मेटल होते हैं, ये नेचर में दो ores की फॉर्म में मिलते हैं, या तो सल्फाइड के फॉर्म में मिलेंगे या ये कार्बोनेट की फॉर्म में मिलेंगे। अब सबसे पहले क्या है कि अगर सल्फाइड की फॉर्म में मिले हैं तो हमने पहले भी किया था कि Roasting करते हैं, और कार्बोनेट की फॉर्म में करें होंगे तो Calcination करेंगे। तो दोनों करने के बाद में हमें ऑक्साइड मिल जाता है और ऑक्साइड को रिड्यूस करके हमें मेटल प्राप्त हो जाता है। तो इसलिए हमने क्या लिखा कि these metals are present as sulphide ore में प्रेजेंट हो सकते हैं या फिर कार्बोनेट की फॉर्म में होते हैं नेचर में। और मेटल को उसके सल्फाइड या कार्बोनेट ओर की तुलना में अगर उसको ऑक्साइड से ऑब्टेन किया जाए तो काफ़ी आसान होता है। इसलिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम सल्फाइड और कार्बोनेट ओर को उसके ऑक्साइड में कन्वर्ट करते हैं और उसके बाद उस ऑक्साइड को रिड्यूस करके मेटल बन जाता है। कैसे होता है देखिए, मेट मान लीजिए कोई मेटल सल्फाइड की फॉर्म में मिल रहा है और जो है वो सल्फाइड के साथ में है, जैसे जेड एन एस, ठीक है, तो सल्फाइड की ओर में मिल रहा है। तो सल्फाइड के लिए हमें पता है क्या करते हैं, हम Roasting करते हैं। तो Roasting क्या होती है, स्ट्रॉन्ग हीट करते हैं और बहुत ज़्यादा एयर उसमें डालते हैं, यानी Oxygen की सप्लाई अच्छी खासी होगी उसमें, क्योंकि सल्फाइड में Oxygen नहीं होता है वहाँ पर मेटल में, तो Oxygen ज़्यादा लगेगा उसको, तो मेटल की ऑक्साइड हमें प्राप्त हो जाती है, प्रोसेस Roasting कहलाती है। और यदि ये मॉडरेट मिडिल एक्टिविटी वाला मेटल कोई भी, मान लीजिए जेड एन ही है, तो वो अगर कार्बोनेट की फॉर्म में है तो इसको हम स्ट्रॉन्ग हीट तो करेंगे लेकिन एयर हम इसको कुछ खास नहीं देंगे, ठीक है। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं हम Calcination, क्योंकि कार्बोनेट में पहले से ही कुछ अमाउंट में Oxygen है तो ज़्यादा Oxygen देने की ज़रूरत उसको नहीं है। क्या बोलेंगे, Calcination. तो Calcination के फलस्वरूप क्या मिलेगा हमें, मेटल ऑक्साइड मिलेंगे। तो यहाँ से भी हमने पहले मेटल ऑक्साइड बनाया, यहाँ भी मेटल ऑक्साइड बनाया। इन दोनों मेटल ऑक्साइड का हम क्या करेंगे, फिर रिडक्शन करेंगे। रिडक्शन के लिए यहाँ पर कार्बन का भी यूज़ होता है, ठीक है, और इसके अलावा कुछ रिएक्शन में डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के द्वारा भी हम इन मेटल ऑक्साइड से Oxygen को डिस्प्लेस करके अपना मेटल बना सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। तो रिडक्शन के बाद में हमें क्या मिल जाता है, मेटल मिल जाता है। हालांकि ये मेटल 100% प्योर नहीं होता, फिर उसकी रिफाइनिंग करनी पड़ती है, लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि मेटल तक हम कैसे पहुँचे यहाँ। तो हमने कहा कि एक तो Roasting की, एक Calcination की। तो यहाँ पर जिंक का एग्जाम्पल लेके हम इसी इन दोनों प्रोसेस को करके देखते हैं, क्योंकि जिंक जो है सल्फाइड ओर में भी मिलता है और कार्बोनेट की फॉर्म में भी मिलता है, तो एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल हो जाएगा जिंक का। तो जिंक को देखेंगे तो जिंक इस मॉडरेट एक्टिविटी वाली सीरीज के मेटल के अंदर ही आ रहा है। देखिए यहाँ पर जिंक जैसे लिखा हुआ है, तो देखिए जिंक जो है, पहला एग्जाम्पल लेते हैं हम, सल्फाइड के तौर पर मिल रहा है तो, तो ZnS इस फॉर्म में जिंक मिला। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, उसने कहा कि भाई सल्फाइड फॉर्म है और तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले Roasting करेंगे। तो Roasting में हम क्या करते हैं, Oxygen देंगे, ठीक है, एक्सेस Oxygen. और क्या किया, स्ट्रॉन्ग हीट, ज़्यादा इसको गर्म किया जाता है, तो जिससे क्या बनेगा, ये ZnO और SO2 बाहर निकल जाती है, यानी कि जिंक ऑक्साइड। बोला था ना कि ऑक्साइड में कन्वर्ट करना है पहले, तो यहाँ से इसको बैलेंस कर ले तो इधर कितना है, दो Oxygen है, इधर एक, तो ये हो गए टोटल तीन Oxygen इधर, और इधर है सिर्फ दो Oxygen, इधर तीन इधर दो, तो एलसीएम लेके छः आता है, तो उसको छः बनाने के लिए तीन से मल्टीप्लाई किया, तो तीन दो के साथ में मल्टीप्लाई करके सिक्स, तो इधर कितने हैं, इधर है तीन, इसको भी छः करना है, तो यहाँ पर मैं दो लिखूँ और यहाँ पर दो लिखूँ, तो दो से दो ये चार और दो छः हो गए। तो यहाँ से जो S है वो दो है और Zn भी साथ में दो हो गए, तो यहाँ पर दो लगा देते हैं, तो ये बैलेंस हो गया। तो ऑटोमेटिकली बैलेंस करने के बाद में हमें साफ-साफ दिखता है कि Oxygen के तीन मॉलिक्यूल हो गए यहाँ पर, इसका मतलब Oxygen एक्सेस में है, ज़्यादा है, ठीक है ना। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इस प्रोसेस को बोला हमने Roasting कहा, ठीक है। Roasting होती है सल्फाइड ओर की। और अगर कार्बोनेट ओर है, मान लीजिए ZnCO3, कार्बोनेट की फॉर्म में भी मिल जाता है, कौन, जिंक। तो यहाँ पर हमें इसको Oxygen की बात करनी नहीं है और सिर्फ क्या करेंगे हम, स्ट्रॉन्ग हीटिंग करेंगे, ठीक है। हमें Oxygen देनी ही नहीं है क्योंकि यहाँ पे एक्सेस Oxygen है, लिमिट लिमिटेड है या फिर नहीं, क्योंकि यहाँ पर पहले से देखो CO2 में पहले से ही Oxygen है, तो इसको एक्स्ट्रा में Oxygen देने की जरूरत नहीं है। नॉर्मल क्या करो, स्ट्रॉन्ग हीट करो इसको, तो नॉर्मल जैसे भी जितना भी Oxygen है नॉर्मल उतने में ही करना है। तो क्या करेगा ये ZnO, क्योंकि जिंक ऑक्साइड बनाना है और CO2 बाहर निकल जाती है, ऑलरेडी बैलेंस है, तो ये क्या बन गया, जिंक ऑक्साइड, और इससे भी क्या बना, जिंक ऑक्साइड। तो ये जो जिंक ऑक्साइड बना है, ZnO बना है, अब इसको क्या करना है, हमें रिडक्शन करना है। रिडक्शन मतलब Oxygen का को रिमूव करना रिडक्शन कहलाता है, या हाइड्रोजन को ऐड कराना रिडक्शन कहलाता है। हाइड्रोजन तो यहाँ है नहीं, यहाँ पे Oxygen है, तो Oxygen को रिमूव करेंगे तो रिडक्शन कहलाएगी प्रोसेस, और जिंक बच जाएगा खाली, तो जिंक हमें मिल जाएगा।
और जिंक ही हमें लेना था। तो यहाँ पर क्या करते हैं, जिंक ऑक्साइड को रिड्यूस कराते हैं कार्बन की, की हेल्प से। तो ध्यान रखना है कार्बन यहाँ पर रिडक्शन के लिए यूज़ किया जाएगा। तो यहाँ से क्या रिडक्शन मतलब क्या, सी कार्बन ने क्या ले लिया, Oxygen को अपने साथ ले लिया और साथ में क्या जिंक बाहर आ गया। तो यहाँ से जिंक का क्या हो गया, रिडक्शन हो गया और कार्बन का ऑक्सीडेशन हो गया, क्योंकि कार्बन ने के साथ में Oxygen जुड़ गया। तो कार्बन के साथ में Oxygen जुड़ा है तो कार्बन का तो ऑक्सीडेशन हुआ है और जिंक से Oxygen निकल गया है तो जिंक का हुआ है रिडक्शन। तो यहाँ से हम देखते हैं तो ये क्या हुआ, रिडक्शन हुआ जिंक ऑक्साइड का जिंक में। इस तरीके से हमें क्या मिल गया, प्योर मेटल मिल गया, मतलब हमें ये मेटल यहाँ से मिल गया। बाद में फिर इसकी रिफाइनिंग फाइनिंग करके प्योर मेटल हमें मिल जाता है। तो ये यहाँ तक हमने रिडक्शन की बात की, किसके साथ, किसके द्वारा, आ, कार्बन के द्वारा। अभी बात ऐसी है कि क्या हमेशा, क्वेश्चन दिमाग में आता है, क्या हमेशा कार्बन का ही यूज़ करेंगे हम रिडक्शन करने के लिए, यानी कि जिंक ऑक्साइड से या फिर मेटल ऑक्साइड से कहें कि उससे हमें मेटल लेना है तो क्या हमेशा कार्बन का यूज़ किया जाएगा? नहीं, हमेशा नहीं। कभी-कभी जो है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का भी इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि ये जैसे जिंक ऑक्साइड है, इससे निकालना है तो ऐसे ही कुछ और भी रिएक्शन है जहाँ पर कार्बन का यूज़ ना करके डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के द्वारा हम क्या करेंगे, ऑक्स मेटल ऑक्साइड को रिड्यूस किया जाएगा, मतलब कि वहाँ से उनका Oxygen हटा दिया जाएगा और मेटल हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पर यूज़ किया जा रहा है, जैसे सोडियम यूज़ कर लेते हैं, एल्यूमिनियम यूज़ कर लेते हैं, ये रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पर यूज़ किया जाता है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में, क्योंकि हाई रिएक्टिविटी मेटल ही क्या करेगा, लो रिएक्टिविटी वाले को अलग करता है। ठीक है, तो जैसे एक रिएक्शन है, रिएक्शन हम देखते हैं तो जैसे है कि एम एन ओ टू है, ये क्या है, मैंगनीज ऑक्साइड है। तो इसमें हम क्या यूज़ करते हैं, जैसे एल्यूमिनियम को एज अ रिड्यूसिंग एजेंट हमने यूज़ कर लिया। अब यहाँ से क्या किया, तो यहाँ से ये क्या करेगा, एम एन को तो अलग कर हो गया और एम एन से जो Oxygen है वो ले ली इसने। तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड क्या होती है, A L two O three, A L के ऊपर प्लस थ्री चार्ज होता है तो वो इधर आ गया और Oxygen के ऊपर माइनस टू आता है तो A L two O three बन गया। तो इसने क्या कर दिया, अब ए एल ने क्या कर दिया, Oxygen को हटा दिया वहाँ से, यानी कि Oxygen को यहाँ से हटाया तो एम एन ओ टू का रिडक्शन हो गया एम एन में। ठीक है, तो एम एन हमें मिल गया, मैंगनीज हमें मिल गया। बैलेंस करते हो तो आपको दिखता है साफ कि दो ए एल है, यहाँ पर एक ए एल है तो यहाँ पर दो लगा दिया। अब यहाँ पर हम आगे देखते हैं तो इधर देखते हैं तो Oxygen कितना है, तीन है, और इधर कितना है Oxygen, दो है, दो और तीन तो क्या होगा, एलसीएम ले सकते हैं, तो इधर आ जाएगा कितना, थ्री।
ठीक है, तो थ्री आया तो सिक्स हो गया यहाँ पर, और इसको सिक्स बनाना है तो यहाँ पे टू लगाया जाएगा। ठीक है, जब टू लगाया तो ए एल भी कितना हो गया, चार हो गया, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फोर ए एल आ जाएगा, और एम एन थ्री है तो इधर थ्री, तो बैलेंस करना आपको आता होगा, फिर भी यहाँ पे एक बार बता दिया मैंने। तो यहाँ पर क्या हुआ कि एम एन ओ टू से जो है रिडक्शन, इसका एम एन ओ टू का रिडक्शन करने के लिए हमें, हमने ए एल का यूज़ किया तो हमें एम एन मिल गया। अब यहाँ पर इस रिएक्शन में क्या होता है कि हीट बहुत ज़्यादा निकलती है, इस रिएक्शन में हीट बहुत निकलती है, तो इस हीट के कारण जो हमें मैग, ये मैग्नीज मिलता है ये पिघला हुआ मिलता है, यानी कि मोल्टन स्टेट में मिलता है हमें, ये मोल्टन स्टेट में प्राप्त होता है ये। ऐसे ही इससे मिलती जुलती एक और रिएक्शन है जहाँ पर, जहाँ पर आ, इसका रिड्यूसिंग एजेंट में एल्यूमिनियम का यूज़ होता है और एक मेटल ऑक्साइड को रिड्यूस करके मेटल प्राप्त किया जाता है। जैसे वहाँ पर हम बात करते हैं फेरिक ऑक्साइड की, F E two O three ferric oxide है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं, ए एल एल्यूमिनियम का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या किया जाएगा, यहाँ से एफ ई आयरन तो अलग हो जाता है और साथ में क्या बनता है, ए एल टू ओ थ्री, यानी कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनता है। अब इसको आप क्या करें, बैलेंस करें, तो इधर कितना Oxygen है, तीन, इधर भी तीन है, इधर ए एल दो है तो इधर एक है तो दो बना लिया, एफ ई दो है तो इधर भी दो कर लिया इसको, तो ये क्या हो गया, यहाँ पे बैलेंस हो गया। तो ये जो रिएक्शन है ना, इस रिएक्शन में भी क्या निकलती है, हीट निकलती है बहुत ज़्यादा, और इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, Thermite reaction बोलते हैं इसको, Thermite reaction. और इस रिएक्शन में इतनी हीट निकलती है कि इस रिएक्शन, इस रिएक्शन के दौरान इतनी हीट निकलती है, और जिसका यूज़ जो है रेलवे ट्रैक जो होते हैं, जो रेलवे ट्रैक्स होते हैं ना, जो आपकी लाइन देखते हो तो उसमें ट्रैक्स को जोड़ना पड़ता है, तो वेल्डिंग नहीं होती वहाँ पे, वहाँ पर ये Thermite reaction के द्वारा की इसको जोड़ा जाता है। तो रेलवे ट्रैक्स को जोड़ने के काम आता है ये Thermite reaction. किसमें काम आती है, रेलवे ट्रैक्स को जोड़ने के काम में आती है। बोल सकते हैं कि used to join the railway tracks, इनको जोड़ने काम आती है। तो यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। तो यहाँ पर हमने क्या किया कि कार्बन का यूज़ करके हमने रिड्यूस किया था मेटल को, मेटल ऑक्साइड को, और यहाँ पर हमने दूसरे एलिमेंट का, यानी कि जो स्ट्रॉन्ग Metals हैं इनका मेटल का यूज़ करके हमने दूसरे मेटल ऑक्साइड से मेटल को हमने प्राप्त किया, ठीक है। तो यहाँ पे दो रिएक्शन अलग से आपको पूछ सकती है। इस रिएक्शन में तो आपको ये भी क्वेश्चन आए हैं कि कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट है और कौन सा ऑक्सीडाइजिंग है, इस तरह से क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हुआ हमारा finish extraction of metal of मिडिल एक्टिविटी, अभी हम देखते हैं, देखो लो एक्टिविटी वाला हो गया हमारा, मिडिल एक्टिविटी वाले हो गए, अब बचे हैं हाई रिएक्टिविटी वाले, जैसे सोडियम, पोटेशियम, ये हाई रिएक्टिविटी वाले मेटल हैं, तो उनसे हम मेटल कैसे प्राप्त करेंगे तो वो देखेंगे अब। Extraction of metals of high activity, इसमें कौन आते हैं? Sodium, magnesium, calcium. Main focus रहेगा सोडियम पर। तो ये जो मेटल होते हैं ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं और इनको गर्म करके, कार्बन के साथ में गर्म करके रिड्यूस करके, जैसे हमने अभी प्राप्त किए थे मिडिल एक्टिविटी वाले Metals को, जिंक वाले को कार्बन के साथ गर्म किया और मिल गया हमें मेटल रिड्यूस होने के बाद। ऐसे अगर इनको गर्म करेंगे तो पहली बात तो गर्म करना, अगर गर्म करके मिल भी गया तो क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव, तो दिक्कत हो जाएगी। दूसरी बात, कार्बन जो है उस क्या है, इतना ज़्यादा स्ट्रोंग नहीं है कि वो सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम से जो है उनकी Oxygen को उनसे अलग कर सके, क्योंकि ये हाई रिएक्टिव Metals होते हैं और इनकी जो एफिनिटी, एफिनिटी बोले तो रिलेशन, जो एफिनिटी होती है इन Metals की Oxygen के साथ में, वो कार्बन के साथ कहीं ज़्यादा, कार्बन की तुलना में बहुत कहीं ज़्यादा है। जैसे मैं कहूँ कि सोडियम और Oxygen के बीच में जो रिलेशन है, जितने टाइटली वो बाइंड रहेंगे, कार्बन और Oxygen इतने टाइटली बाइंड नहीं रहते, तो कार्बन उससे Oxygen खींच के नहीं ले सकता, क्योंकि एफिनिटी यानी कि रिलेशन सोडियम का Oxygen के साथ में कहीं ज़्यादा है। ठीक है, तो इसलिए बोलते हैं these metals are obtained by electrolytic reduction. इसलिए इन मेटल को हम इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन यानी कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करके रिड्यूस किया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल सोडियम को अगर हमें लेना है तो सोडियम किस फॉर्म में, जैसे उनकी electrolysis of its molten chloride, molten chloride मतलब कि जैसे NaCl है, ठीक है, NaCl sodium chloride से सोडियम निकालना है तो क्या करेंगे, इस सोडियम क्लोराइड को हम पिघलाएंगे और पिघला के क्या इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोड लगाएंगे पॉजिटिव निगेटिव, और उसके अकॉर्डिंग हम सेपरेट करेंगे। जैसे यहाँ पर मान लीजिए हमने NaCl का पूरा पूरा क्या है, NaCl को मोल्टन स्टेट में ले लिया, यानी पिघली हुई फॉर्म में हमने ले लिया इसको, और यहाँ पर हमने इलेक्ट्रोड्स लगा दी, कैथोड और एनोड, और यहाँ से क्या ये इलेक्ट्रिक स्विच क्या करेंगे, इसको प्रोवाइड करा दिया। तो क्या है कि कैथोड क्या है निगेटिव और एनोड क्या है पॉजिटिव। तो जब इलेक्ट्रिक सप्लाई देंगे इसमें तो सोडियम आयन जो है वो निगेटिव, क्योंकि भाई पॉजिटिव चार्ज तो निगेटिव की तरफ अट्रैक्ट करेगा और क्लोरीन के ऊपर निगेटिव होता है तो ये एनोड यानी पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करेगा, तो ये इस पे इकट्ठी होगी और ये इसके ऊपर इकट्ठा होगा। इस तरीके से हमें क्या मिलेगा, हमें कैथोड के ऊपर अपना सोडियम मिल जाएगा। इसीलिए हम बोलते हैं, ऐसे ही 2019 में आपसे रिएक्शन पूछी गई थी इस तरीके से बोर्ड एग्जाम में कि भाई हाई एक्टिविटी वाले मेटल की क्या रिएक्शन लिखनी, तो आपको यही लिखनी थी वहाँ पर कि सोडियम था, सोडियम आयन, इलेक्ट्रॉन मिलेगा इसको तो क्या बन गया, सोडियम मिल गया। कहाँ पर बना था ये, इस कैथोड पर बना।
क्योंकि भाई सोडियम प्लस का मतलब क्या है, प्लस का मतलब क्या है टू एट, और एक इलेक्ट्रॉन और मिल गया तो वन, तो यानी कि नॉर्मल जो रिएक्टिव मेटल था वो बन गया, जबकि खाली आयन रिएक्टिव नहीं था। ऐसा ही दो क्लोरीन दे रखे हैं तो क्या है टू एट सेवन होता है नॉर्मल, ठीक है। अभी क्या है एक माइनस ही नहीं, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास है तो टू एट एट है। अब इससे क्या हुआ, दो हैं तो दो इलेक्ट्रॉन निकले हैं, तो मतलब क्या एक से कितने सात, एक एक निकला है, तो ये भी एक्टिव में आ गया अपने, क्लोरीन गैस बना ली एक तरफ। तो यानी कि हम कह सकते हैं कि ये जो सोडियम है ये कैथोड पर और क्लोरीन गैस कहाँ आएगी, एनोड पर मिल जाती है। इस तरीके से क्या है कि आपको याद रखना है, एक लाइन जरूर लिखनी है कि कैसे प्राप्त करते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ मोल्टन क्लोराइड, जो भी मेटल की आपको हाई रिएक्टिविटी वाले को प्राप्त करना है, इस तरीके से आप करेंगे। तो ये था extraction of metal of high reactivity. अब बात ये आती है जितने भी मेटल हमने लो रिएक्टिविटी वाला, मिडिल वाला या हाई रिएक्टिविटी वाले हमने मेटल की जो एक्सट्रैक्शन किया, अब ये मेटल जो हमें मिले ये हंड्रेड परसेंट प्योर नहीं होते हैं, इनमें कुछ ना कुछ अशुद्धियाँ यानी कि इम्प्योरिटीज़ होती है। तो इनकी क्या करनी पड़ती है, रिफाइनिंग करनी पड़ती है। और इसमें सबसे फेमस आ रहा है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग, वही कैथोड एनोड लगा के, ठीक है। तो वही देखना है अभी हमें कि ये मेटल जो हमें मिले इनको प्योर फॉर्म में कैसे प्राप्त करें, क्योंकि हंड्रेड परसेंट प्योर नहीं होते हैं। तो वही टॉपिक है हमारा अब। तो बात करते हैं इलेक्ट्रो Refining of metals, और काफ़ी सिंपल तरीके से देखते हैं इसको। और यहाँ पर एग्जाम्पल लिया गया है कि कॉपर की रिफाइनिंग कैसे करते हैं। किसकी एग्जाम्पल है, कॉपर का। कैसे किया जाए, कॉपर जो हमें मेटल मिला, एक्सट्रैक्शन किया उसका कॉपर मिला, तो उसको प्योर फॉर्म में कैसे प्राप्त करें कि रिफाइनिंग कैसे करें। तो सबसे कॉमनली जो यूज्ड होने वाला मेथड है कॉपर की प्यूरिफिकेशन रिफाइनिंग के लिए वो है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग। तो सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज्ड होने वाला ये मेथड है। इसमें क्या करते हैं कि जैसे हमें कॉपर की रिफाइनिंग करनी है तो यहाँ पर जिस मेटल को हमें रिफाइन करना है, जैसे मान लीजिए कि हमें एक्सट्रैक्शन करने के बाद कॉपर मिला, तो कॉपर मिल गया लेकिन उसमें कुछ इम्प्योरिटी है, तो इम्प्योरिटी वाला मेटल ही यानी कि इम्प्योर मेटल है उसकी हम बना देंगे एनोड। ये क्या है, एनोड है। एनोड किसकी है, इम्प्योर मेटल की है। इम्प्योर मेटल यहाँ पर क्या हो जाएगा, मेटल क्या लिया, कॉपर है, तो इम्प्योर कॉपर की है। ये जो सॉल्यूशन लिया जाएगा यानी कि जो इलेक्ट्रोलाइट लिया है वो भी कॉपर का ही है, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन, यानी जिस चीज़ का हमारी एनोड है उसी चीज़ का कैथोड है और उसी का ही सॉल्यूशन यानी कि इलेक्ट्रोलाइट होगा, क्योंकि इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग कर रहे हैं तो सॉल्यूशन चाहिएगा बीच में, तो वो भी कॉपर सल्फेट का है। और इधर की साइड में जो ये हमने कैथोड ली ये प्योर ये प्योर मेटल का मेटल क्या है यहाँ पर, कॉपर लिया है, तो प्योर कॉपर का हमने क्या बनाया है, मेटल है। तो यहाँ पे क्या लिखा पूछ लेता है, क्वेश्चन बनता है आपका कि एनोड किसका है, इम्प्योर मेटल का, कैथोड किसका है, प्योर मेटल का, और इलेक्ट्रोलाइट क्या है, मेटल जो भी यूज़ आप जिसका रिफाइनिंग करें उसी का इलेक्ट्रोलाइट है, उसका सॉल्यूशन है उसी मेटल का, ठीक है। तो यहाँ से शुरुआत की, ये सेटअप कर लिया ऐसे करने के बाद में जब इलेक्ट्रिक सप्लाई देते हैं तो यहाँ से इस सॉल्यूशन से भाई कॉपर सल्फेट तो किस फॉर्म में होगा, सी यू टू प्लस और S O four minus negative ऐसे। तो यहाँ से जो कॉपर होता है, ये कॉपर कहाँ पर, ये कॉपर देखो यहाँ पे निगेटिव चार्ज है, कॉपर पे पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये यहाँ पर इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा, यानी कि इस प्योर मेटल की स्ट्रिप पर, प्योर कॉपर की स्ट्रिप पर हमारा कॉपर जाके लगता रहेगा, और इस सॉल्यूशन में जो कॉपर है जो वहाँ पे चला गया उसकी जो पूर्ति करेगा वो यहाँ से जो इम्प्योर मेटल है, इम्प्योर कॉपर की जो ये एनोड लगी हुई, यहाँ से कॉपर निकलता रहेगा और यहाँ से होता हुआ ये ऐसे जाता रहेगा, तो निकलता रहेगा जाता रहेगा निकलता रहेगा जाता रहेगा। कुछ समय बाद ये वाली इलेक्ट्रोड क्या हो जाएगी, ये कम होती चली जाएगी, और इसमें जो भाई कॉपर तो इधर जा रहा है इधर की साइड, और जो इम्प्योरिटी होगी वो इम्प्योरिटी नीचे गिरती रहेगी। यहाँ पर एनोड के नीचे इकट्ठी हो रही है, इसलिए इसको क्या कहा, एनोड मड कहा इसको, इसे मड मतलब कीचड़ टाइप। तो ये इम्प्योरिटी यहाँ इकट्ठी होती रहेगी जो इसमें थी कभी। तो ऐसे करते करते ये वाली इलेक्ट्रोड ख़त्म हो जाती है और यहाँ पर पूरा का पूरा जो मेटल है हमें प्योर मेटल यहाँ पर मिल जाता है। इसी के बेसिस पर आपकी एनसीईआरटी के अंदर एनसीईआरटी एक्सरसाइज में एक क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है। अगर आप देखते हैं एनसीईआरटी एक्सरसाइज में तो ये वाला क्वेश्चन आपको मिलता है वहाँ पर देखने को। तो अब आप ये अगर समझे हो तो इस क्वेश्चन को आप आराम से इसका करिए, इसको आंसर दीजिए, इसका आसानी से आप अब आपके ये हो जाएगा। और ऐसे एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछ लेता है रिफाइनिंग से। तो ये हुआ फिनिश। तो यहाँ से क्वेश्चन यही पूछता है कि मोस्टली कि एनोड किसका होता है, कैथोड किसका होता है, इलेक्ट्रोलाइट किसका है। तो ये चीज़ पे ध्यान दीजिएगा कि इम्प्योर मेटल का है, वहाँ पर क्वेश्चन में क्या किया हुआ है, कॉपर की जगह मेटल एम लिख दिया उसने। तो आप ध्यान रखिएगा इन इन चीज़ों का जो है ये कैथोड एनोड और इलेक्ट्रोलाइट बने हुए हैं। मॉडिफाई कर सकता है क्वेश्चन को, बाकी आएगा इसी तरीके से ही। तो ये था Refining of metal भी हो गया। अब एक लास्ट टॉपिक आता है आपके चैप्टर में, इसमें Corrosion आता है, यानी कि मेटल का खराब होना, तो उसको करते हैं और फिर उसके बाद चैप्टर खत्म हो जाएगा। देखिए Corrosion, Corrosion क्या है कि नॉर्मल सिंपल लैंग्वेज में कहें तो मेटल का खराब होना क्या कहलाएगा, Corrosion कहलाएगा, ठीक है। या मेटल की बात करें तो मेटल के ही Corrosion की बात कर रहे हैं हम। तो मेटल का खराब होना क्या है, Corrosion कहलाता है। जैसे हम बोलते हैं कि सिल्वर है, चांदी है, कुछ समय बाद जो है नई लेके आते हैं और कुछ समय बाद वो थोड़ी काली पड़ जाती है। तो आपसे क्वेश्चन यही पूछ सकते हैं कि भाई सिल्वर जो है वो काली पड़ जाती है, किसके कारण काली पड़ती है? तो इस पे क्या है, सिल्वर सल्फाइड के कारण। एटमॉस्फेयर से क्या करता है, सल्फाइड, सल्फर से रिएक्ट करके क्या होता है, सिल्वर सल्फाइड की कोटिंग बन जाती है, जिसकी वजह से सिल्वर काली पड़ जाती है। तो आपको याद रखना है, या फिर ऐसे पूछ लेगा कि सिल्वर सल्फाइड के कारण जो कोट बनता है उसका कलर क्या है, ब्लैक। तो ब्लैक कोटिंग जो होती है सिल्वर सल्फाइड की, ऐसे पूछ लेगा क्वेश्चन। तो कॉपर या फिर लंबे चौड़े क्वेश्चन एक्स वाई जेड करके क्वेश्चन बना देता है, उसमें एक्स वाई ऐसे कंपाउंड पूछता है। तो कॉपर है जैसे, कॉपर क्या करता है, सी ओ टू मॉइस्चर इनके साथ में रिएक्ट करके लंबे समय में होता है, एकदम से नहीं होता। जैसे तांबे का कोई बर्तन देखा हो तो हल्का हल्का सा ग्रीन ग्रीन कलर के उसमें धब्बे से दिखाई देते हैं, तो ग्रीन कोटिंग आ जाती है। ये कोट किसकी वजह से होता है, कॉपर कार्बोनेट के कारण होता है। कॉपर कार्बोनेट, तो पूछेगा कॉपर कार्बोनेट के कारण क्या है, ग्रीन कलर का कोट बन जाता है कॉपर के ऊपर। ऐसे ही आयरन तो आपने देखा है कि मॉइस्चर एयर, मॉइस्ट एयर के साथ मिलके क्या करता है, रस्ट यानी जंग लग जाता है, रेड ब्राउन कलर का होता है। और अगर आपसे पूछे कि कंडीशन क्या है रस्टिंग की, तो आप बोल सकते हैं एयर चाहिए और वाटर, यानी कि हम बोल सकते हैं मॉइस्चर चाहिए। दोनों को मिला के हम क्या बोलते हैं कि क्या चाहिए, मॉइस्चर चाहिए, तब क्या होगा, जंग लग जाएगा। अब बात ये आती है प्रिवेंशन ऑफ Corrosion. तो Corrosion को मेटल के ख़राब होने कैसे रोक सकते हैं? सबसे कॉमन जब हम यूज़ करते हैं सबसे ज़्यादा मेटल शायद वो क्या आयरन ही है। तो आयरन पे क्या लगता है, रस्ट, जंग लग जाता है। तो जंग को हम कैसे, जंग भी एक टाइप का क्या है, Corrosion है। तो जंग को लगना हम कैसे बंद कर सकते हैं, कैसे रोक सकते हैं? आप कोई भी लोहे का सामान बनवाते हैं, सबसे पहले लाके पेंट करते हैं, उसके ऊपर प्राइमर पेंट करते हैं। तो पेंट से क्या होता है, जो एयर है वो डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आ पाती आयरन के, तो रिएक्शन नहीं हो पाती। ऐसे ही ग्रीस लगा सकते हैं ऊपर, ग्रीसिंग, ठीक है। गैल्वेनाइजेशन, गैल्वेनाइजेशन में क्या करते हैं, जिंक की लेयर चढ़ाई जाती है ऊपर मेटल के, जिससे आयरन वगैरह पे क्या नहीं लगता, जंग नहीं लगता, रस्ट नहीं लगता। क्रोम प्लेटिंग आजकल करते हैं ना, क्रोमियम की लेयर चढ़ा देते हैं ऊपर, एक तो चमक भी आती है, ऊपर से जंग नहीं लगता, रस्ट नहीं लगता। ऐसे ही एनोडाइजिंग और जो है Alloy बना के कर सकते हैं। Alloy में क्या होता है, Alloy में, Alloy बोले तो उसमें जैसे आपने नाम सुना होगा कि जैसे चलते हैं स्पोर्ट्स में ब्रॉन्ज मेडल सुना होगा या पीतल सुना होगा आपने, ब्रास, ये सब Alloy के एग्जाम्पल हैं। Alloy में होता क्या है कि Alloy में मेन ओरिजिनल जो मान लीजिए कि मैं कहूँ कि मेन जो एलिमेंट होता है मेटल है, मेटल के साथ में कुछ दूसरा मेटल या कोई नॉन मेटल मिला देते हैं, जिससे उस मेटल की जो ओरिजिनल प्रॉपर्टी है वो ख़त्म हो जाती है। जैसे अगर मैं कहूँ कि आयरन है, आयरन की प्रॉपर्टी है कि भाई ठीक है उस पर जंग भी लग जाता है, लेकिन मैं आयरन के साथ में कुछ और मेटल मिला दूँ तो आयरन क्या होगा, आयरन की जो जंग लगने वाली प्रॉपर्टी है वो भी ख़त्म हो जाएगी। शायद वो हीट और इलेक्ट्रिसिटी जो पहले अच्छा कंडक्ट करता था वो भी कम हो जाए उसका, यानी कि उसकी केमिकल प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है, Physical प्रॉपर्टी भी थोड़ी चेंज हो जाती है उसकी, तो जंग वंग नहीं लगता, ठीक है ना। तो इसी तरीके से क्या बनाते हैं हम, Alloy बनाते हैं। तो Alloy को देखते हैं, Alloy क्या है। तो Alloy जो होते हैं इस पे मेटल या मेटल का मिक्सचर होता है या मेटल के साथ में कोई नॉन मेटल मिला देते हैं। अब इसमें जो मेन जो होता है, जैसे हम मैं बोलूँ कि जैसे स्टील है तो स्टील में जैसे मानते हैं कि मेन जो है वो आयरन है, तो मेन जो मेटल होता है प्राइमरी, उसको बोलेंगे प्राइमरी मेटल, और दूसरा जो हल्का जो कम मात्रा में मिलाया जाता है उसको सेकेंडरी बोलते हैं, ठीक है। जैसे मैं बोलता हूँ कि ब्रास है तो उसमें कॉपर प्राइमरी है और जिंक कैसा है, सेकेंडरी है। ऐसे ही ब्रॉन्ज में क्या है, मेन मेटल कौन सा है, कॉपर है, और स्टेनलेस टिन क्या है, सेकेंडरी है। तो मेन जो होता है जो ज़्यादा अमाउंट में वो मेन होगा वो प्राइमरी मेटल है, और सेकेंडरी जो छोड़ कम अमाउंट में मिलाया जाएगा उसमें। तो हम बोलते हैं Alloy क्या है, मेटल या मेटल का मिक्सचर है या मेटल या नॉन मेटल का मिक्सचर है। जैसे फॉर एग्जांपल स्टेनलेस स्टील जो कि बर्तन वगैरह में काम आती है और जो है ब्लेड वगैरह में भी बनाई जाती, यूज़ होती है, जंग नहीं लगता इस पे स्टेनलेस स्टील पे, ये आपको पता होगा। तो ये आयरन के साथ में निकिल और क्रोमियम मिला के बनाया जाता है। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ब्रास या ब्रोंज या स्टेनलेस स्टील को ये एक Alloy है, ये किस किस मेटल को मिला के बनाए जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना आयरन, निकिल, क्रोमियम मिला के मिला के स्टेनलेस स्टील। अमलगम जो होता है वो सीधा मरकरी का, जो कि लिक्विड वाला मेटल है, लिक्विड रहता है रूम टेम्परेचर पर, उसका Alloy है। ब्रास यानी कि पीतल, पीतल किसको, कॉपर और जिंक, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ब्रास और ब्रॉन्ज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कॉपर और जिंक को मिला के बनता है ब्रास, जबकि ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज मतलब कांसा होता है ना, कांस्य पदक, ब्रॉन्ज मेडल। तो ब्रॉन्ज किसको, कॉपर और स्टेनलेस यानी कि टिन, टिन को मिला के बनता है। शोल्डर वायर, शोल्डर होती है ना जो आप देखते हैं टांके वगैरह लगाते हैं, तारों को जोड़ते हैं, तारों की वेल्डिंग करते हैं ना, वायर इलेक्ट्रिक सर्किट वगैरह में देखा होगा प्लेट वगैरह पे, तो तारों को जोड़ने के लिए क्या यूज़ करते हैं, शोल्डर वायर, जो कि लेड और स्टेनिस को मिला के बनाया जाता है। इसकी एक प्रॉपर्टी है कि इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है, तो हल्का सा गर्म करते पिघल जाता है, फिर इसीलिए इसके टांके लग जाते हैं। इसलिए इसको वेल्डिंग इलेक्ट्रिकल वायर्स टुगेदर, यानी कि तारों को जोड़ने में काम में लाया जाता है। इसके अलावा देखा जाता है कि भाई अलग तरीके से, जैसे आपका सोने के बारे में दिया हुआ है, जो गोल्ड है, जैसे हम बात करते हैं गोल्ड जो है वो 24 कैरेट गोल्ड जो है वो प्योर फॉर्म है बिल्कुल, लेकिन इतना प्योर फॉर्म में अगर गोल्ड होगा तो उससे ज्वेलरी नहीं बना सकते, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा क्या होगा, सॉफ्ट होगा, तो ज्वेलरी नहीं बन सकती, ठीक है। तो इसलिए क्या करते हैं, इसके अंदर क्या करते हैं भाई, 22 कैरेट गोल्ड ले लिया और साथ में क्या मिलाते हैं उसके, या तो सिल्वर मिला लेते हैं, ठीक है, या फिर कॉपर मिलाते हैं, जिससे कि थोड़ा हार्ड हो जाए और ज्वेलरी जो आभूषण है, ज्वेलरी आसानी से बन जाए। ऐसे ही आयरन की बात करते तो आयरन भी क्या होता है, आयरन बिल्कुल प्योर फॉर्म में जो आयरन होता है प्योर स्टेट में, उससे भी आयरन आर्टिकल नहीं बनाए जा सकते। क्यों? क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। नॉर्मल गर्म किया जाए तो क्या हो जाएगा, फैल जाएगा, स्ट्रेच हो जाएगा, फैल जाएगा। इसलिए इसमें क्या करते हैं, ज़ीरो पॉइंट, ध्यान रखिएगा percentage, zero point zero five percent carbon को मिलाया जाता है, जिससे ये हार्ड बन जाता है, स्ट्रोंग हो जाता है। इससे हम आयरन आर्टिकल बना लेते हैं। तो ये यहाँ पर आपका मेटल और नॉन मेटल चैप्टर पूरा कंप्लीट होता है। अगर कोई भी डाउट अगर इस चैप्टर में आया हो तो कमेंट करें। हालांकि ये चैप्टर जब भाई वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, इसीलिए टॉपिक को बहुत ही जल्दी जल्दी तरीके से मैंने बताने की कोशिश की और लगभग पूरे टॉपिक बताने की कोशिश की है। अगर फिर भी कोई डाउट रहा हो या कुछ आपको समझ में ना आया हो तो आप कमेंट करें, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगा। और जो स्टडी मटेरियल और आगे के जो टेस्ट वगैरह बोर्ड एग्ज़ाम के लिए आपके लिए अच्छे रह सकते हैं, उनको लेने के लिए जो है हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ें, जो कि इसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.